नमस्कार विद्यार्थियों, मेरा नाम है आदर्श मौर्य। मैं आप सभी को पढ़ाने जा रहा हूं पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। हम लोग इसमें बहुत ढेर सारे टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हमारा पहला टॉपिक है इसमें पुष्प की संरचना, दूसरा टॉपिक है निषेचन पूर्व संरचनाएं एवं घटनाएं, तीसरा टॉपिक है इसमें हमारा परागण, चौथा टॉपिक है हमारा कृत्रिम संकरण और पांचवा टॉपिक है हमारा दोहरा निषेचन और छठवां टॉपिक है इसमें निषेचन पश्च संरचनाएं एवं घटनाएं, सातवां टॉपिक है हमारा बहुभ्रूणता और आठवां टॉपिक है हमारा असंगजनन। तो इतने टॉपिक्स के बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आप लोग अगर यह चैप्टर हमसे पढ़ रहे हैं तो सिर्फ हमसे ही पढ़िए, या फिर हमारी नोट्स फॉलो कर रहे हैं तो सिर्फ हमारी नोट्स फॉलो करिए, या फिर आप अगर अपने स्कूल में पढ़ रहे हैं तो अपने स्कूल के टीचर की नोट्स फॉलो करिए, या फिर वो जो पढ़ाएँ उसको पढ़िए, या फिर आप क्या कहते हैं इंटरनेट पर किसी भी टीचर को फॉलो कर रहे हैं तो उनको पढ़िए। कहने का मतलब मेरा यहाँ पे सीधा सीधा ये है, अगर आप ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो सिर्फ एक ही जगह से पढ़ें या एक ही टीचर से पढ़ें, ठीक ना। तो अलग अलग जगह पे जाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। लेकिन आप एक ही नोट्स या फिर एक ही टीचर को ही फॉलो करेंगे इस चैप्टर को ख़त्म करने के लिए। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बात थी जो आपको मैं बताना चाहता था। और आने वाले कुछ दिनों में हम लोग एक अपना ऐप लॉन्च कर रहे हैं जिसका नाम है sciencemela. आप उस ऐप पे जाके हमारी नोट्स को पढ़ सकते हैं और दूसरा काम उसमें आप सिलेबस देख सकते हैं अपना, और उसमें तीसरा काम आप मॉडल पेपर भी देख सकते हैं और चौथा काम आप प्रीवियस ईयर पेपर भी आप अपने बोर्ड से रिलेटेड देख सकते हैं। तो आने वाले दिनों में हम लोग ये सारी चीज़ें करने वाले हैं, तो ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए हम लोग अपने चैप्टर की शुरुआत करते हैं। हमारा पहला पॉइंट है, प्रत्येक जीवित जीव पीढ़ी दर पीढ़ी प्रजातियों की निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए प्रजनन करता है। अगर कोई भी जीव है, ठीक ना, अगर वो अपनी प्रजातियों की निरंतर बनाए रखना चाहता है तो उसके पास एकमात्र तरीका है, वो क्या है, प्रजनन का। पुष्पी पादप लैंगिक प्रजनन को दर्शाते हैं, जिसमें पुष्प एक अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका का पालन करते हैं। तो जो पुष्पी पादप होते हैं उसमें जो पुष्प होता है उसका, ठीक ना, वो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किसमें, लैंगिक जनन में। ऐसे पुष्प में नर और मादा जनन अंग होते हैं जो आगे नर और मादा युग्मक को बनाते हैं। तो जो नर जनन अंग होगा नर युग्मक बनाएगा और जो मादा जनन अंग होगा वो मादा युग्मक बनाएगा। ये नए पौधे बनाने के लिए निषेचन करते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही चैप्टर में बताया है कि निषेचन वह प्रक्रिया है जब नर युग्मक और मादा युग्मक मिलकर संलयन करते हैं तब निषेचन की प्रक्रिया होती है, जिसके दौरान एक नए पौधे का निर्माण होता है। पुष्प प्रारोह का रूपांतरण है। आप इस चित्र में देख सकते हैं जो ये पूरा ऊपर वाला हिस्सा है, जमीन का जितना भी पूरा ऊपर वाला हिस्सा है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रारोह। तो पुष्प क्या है हमारा, प्रारोह का रूपांतरण है। अब हम लोग देखेंगे पुष्प के चार भाग होते हैं। पहला भाग बाह्य दलपुंज, जिसको इंग्लिश में कैलेक्स कहते हैं। दूसरा दलपुंज, जिसे इंग्लिश में कोरोला कहते हैं। तीसरा पुमंग, जिसको इंग्लिश में एंड्रोसियम कहते हैं। चौथा जयांग, जिसको इंग्लिश में गाइनोसियम कहते हैं। हम लोग इस पुष्प में देख सकते हैं पहला भाग बाह्य दलपुंज, जो कि ये देखिए हरा हरा है, ठीक ना, जो ये हरा हरा पत्ती रूपी संरचना है दो, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बाह्य दलपुंज कहते हैं, ठीक।
उसके बाद हमारा दूसरा भाग क्या है, दलपुंज। जो आप ये गुलाबी कलर का भाग ये देख रहे हैं इस पुष्प में सारा, ठीक ना, ये क्या है, दलपुंज है। उसके बाद हमारा तीसरा भाग क्या है, पुमंग। पुमंग क्या है, जो आप ये लंबी संरचना देख रहे हैं इस पुष्प में, ये देखिए लंबी, ठीक ना, जिसमें क्या कहते हैं पुतंतु और पराग कोश है, ठीक ना। इसी को हम लोग नर भाग कहते हैं या पुंकेसर कहते हैं, ठीक ना। इसी को हम लोग पुमंग भी कहते हैं। और अगला भाग क्या है हमारा, जयांग। जो आप ये बीच में ये जो संरचना देख रहे हैं, ये हरी हरी जो ये संरचना देख रहे हैं ये लंबी सी, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जायांग कहते हैं, ठीक। तो पुष्प के मुख्यतः चार भाग होते हैं, पहला बाह्य दलपुंज, दूसरा दलपुंज, तीसरा पुमंग और चौथा जायांग, जिनके बारे में हम आने वाले स्लाइडों में बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हमारा पहला भाग है बाह्य दलपुंज, जिसे इंग्लिश में हम लोग कैलिक्स कहते हैं, ठीक। यह पुष्प के सबसे बाहर का चक्र है। कहने का मतलब ये पुष्प का सबसे पहला भाग है। यह हरे छोटी पत्तीनुमा संरचनाओं का बना होता है जिन्हें बाह्य दल कहते हैं। जैसा कि आप लोग इस पुष्प में देख सकते हैं, ये हरे पत्तीनुमा संरचनाओं का बना हुआ है, जिसे कि हम लोग क्या कहते हैं, बाह्य दल कहते हैं। जब ये स्वतंत्र होते हैं तो इन्हें पृथक बाह्यदली कहते हैं। कहने का मतलब जब इस पुष्प में आप लोग देख रहे हैं, ठीक ना, ये क्या है, स्वतंत्र है, मतलब एक दूसरे से देखें बिल्कुल क्या है, पुष्प में अलग अलग देख रहे हैं ये हरी वाली संरचना, ठीक ना। तो इन्हें क्या कहा गया है, पृथक बाह्यदली कहा गया है इसीलिए। और जब जुड़े होते हैं तब इन्हें संयुक्त बाह्यदली कहते हैं। कहने का मतलब देखिए इस पुष्प में देखिए जो ये हरा वाला पोर्शन है ये एक दूसरे से देखिए बिल्कुल जुड़ा हुआ है। जैसे कि आप लोग इस पुष्प में देख सकते हैं ये जो हरा वाला भाग है, ठीक ना, ये एक दूसरे से बिल्कुल जुड़ा हुआ है, ठीक ना। तो इन्हें क्या कह सकते हैं, संयुक्त बाह्यदली कहते हैं। ये कली को तथा उसके अन्य आंतरिक भागों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो ये जो कलियां होती हैं, ठीक ना, उनको और जो अन्य आंतरिक भाग हैं जैसे कहते हैं जयांग हो गया, ठीक, दलपुंज हो गया, पुमंग हो गया, तो इनको ये क्या करते हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं। हमारे पुष्प का अगला भाग है दलपुंज, जिसे इंग्लिश में हम लोग कोरोला कहते हैं। यह पुष्प का दूसरा चक्र होता है। कहने का मतलब ये पुष्प का दूसरा भाग होता है जो बाह्य दलपुंज के अंदर स्थित होता है। कहने का मतलब ये हमारा बाह्य दलपुंज है हरा वाला, और ये देखिए आप इसके ये अंदर स्थित है, ठीक ना। तो दलपुंज कहाँ स्थित होता है, बाह्य दलपुंज के अंदर स्थित होता है। ये प्रायः दो से छः दलों का बना होता है। जैसा कि आप लोग इस पुष्प में इसको देख सकते हैं, जैसे कि ये एक दल, दो दल, तीन दल, चार दल, पांच दल, ठीक ना। तो ये कितने दल का बना हुआ है, पांच दल। मतलब कहने का मतलब ये दो से छः के बीच में कोई भी संख्या हो सकती है दलों की, ठीक ना। ये प्रायः रंगीन होते हैं। कहने का मतलब ये रंग बिरंगे भी हो सकते हैं। जैसे कि इस पुष्प में आप देख सकते हैं कि ये पीला पीला है, और आप पिछले पुष्प में देखे थे यही संरचना जो दलपुंज की थी वो गुलाबी गुलाबी थी, ठीक ना। तो ये अलग अलग पुष्प अलग अलग कलर के हो सकते हैं। इसका मुख्य कार्य है परागण हेतु कीटों को आकर्षित करना। कहने का मतलब यहाँ पे ये है जो कीट होते हैं वो परागण करते हैं। परागण कहने का मतलब जो कीट होते हैं परागकण को वर्तिकाग्र तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। तो इनका काम है कीटों को आकर्षित करना, ठीक ना, मतलब कीटों को अपनी ओर खींचना। जब दल स्वतंत्र होते हैं तो उन्हें पृथक दली और जब वे जुड़े होते हैं तो उन्हें संयुक्त दली कहते हैं। कहने का मतलब जब ये देखिए इस पुष्प में ये दल क्या है, अलग अलग हैं, इसमें गिन सकते हैं एक दो तीन चार पाँच, ठीक ना। तो इसमें दल अलग अलग हैं, ठीक ना, मतलब कि स्वतंत्र हैं, ठीक। तो इन्हें हम लोग क्या कहेंगे, पृथक दली कहेंगे, ठीक ना। और जब ये जुड़े होते हैं, कहने का मतलब आप इस पुष्प में देख सकते हैं इसमें जो दल हैं इनको आप एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते, मतलब कि अगर इनको अगर आप निकालना चाहेंगे तो एक एक पंखुड़ियों को अलग से आप नहीं निकाल सकते, ठीक ना। तो इन्हें हम लोग क्या कहेंगे, संयुक्त दली कहेंगे। हमारा पुष्प का अगला भाग है पुमंग, जिसको हम इंग्लिश में एंड्रोसियम कहते हैं, ठीक ना। यह पुष्प का तीसरा चक्र है, ठीक ना। कहने का मतलब यह पुष्प का तीसरा भाग है जो नर अंगों का बना होता है। तो ये किसका बना होता है, नर अंगों का बना होता है। प्रत्येक नर अंग पुंकेसर कहलाता है और प्रत्येक नर अंग को हम लोग क्या कहते हैं, पुंकेसर। जैसा कि आप ये चित्र देख रहे हैं पूरा का पूरा ये किसका चित्र है, पुंकेसर का चित्र है, ठीक ना। पुंकेसर ही पुष्प का वास्तविक नर भाग है। प्रत्येक पुंकेसर के तीन भाग होते हैं, पहला तंतु या फिलामेंट, दूसरा परागकोश, तीसरा योजी या कनेक्टिव। आप लोग जो ये पहली संरचना देख रहे हैं ऊपर पीली कलर की, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, परागकोश कहते हैं, ठीक। उसके बाद दूसरी संरचना जो ये हरी हरी लंबी सी है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, पुतंतु कहते हैं, ठीक ना। इसी को इंग्लिश में हम लोग फिलामेंट कहते हैं और हिंदी में पुतंतु कहते हैं, ये जो लंबी संरचना है। और तीसरा भाग हमारा क्या है, कनेक्टिव। जो ये बीच में जो ये उपस्थित ये देख रहे हैं हरी कलर की संरचना, इन दोनों के बीच जो दो पालियों के बीच है, परागकोश की दो पालियों के बीच की जो संरचना आपको यहाँ पे दिख रही है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, योजी कहते हैं। हमारे पुष्प का चौथा और अंतिम मुख्य भाग है जयांग, जिसे इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, गाइनोशियम कहते हैं। जयांग पुष्प का वास्तविक मादा भाग है या पुष्प का चौथा और सबसे भीतरी चक्र है। कहने का मतलब ये पुष्प का चौथा और सबसे आखिरी और सबसे अंदर रहने वाला भाग है। इन्हीं बीजांडों में मादा युग्मक अंडाणु होते हैं। आप ये जो फूली हुई संरचना देख रहे हैं इसी को हम लोग क्या कहते हैं, अंडाशय कहते हैं, ठीक ना। जो आप इसके अंदर जो संरचना दिख रही है, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बीजांड, ठीक ना। बीजांड के अंदर ही क्या होता है, मादा युग्मक बनता है, जिसे कि हम लोग क्या कहते हैं, अंडाणु कहते हैं, ठीक ना। तो बीजांड आगे चल के हमारा क्या बनाता है, बीज बनाता है, ठीक। और जो अंडाशय होता है आगे चल के हमारा क्या बनाता है, फल का निर्माण करता है। वर्तिका अंडाशय के ऊपर का लंबा एवं पतला भाग होता है। कहने का मतलब ये अंडाशय हमारा आप इस पुष्प में देख सकते हैं, और ये जो बीच में ये लंबा सा ये जो भाग है, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वर्तिका कहते हैं। तो वर्तिका क्या होती है, अंडाशय के ऊपर का लंबा भाग होती है। जबकि वर्तिकाग्र वर्तिका का सबसे ऊपर का भाग होता है जो चिपचिपा होता है, ठीक ना। तो वर्तिका के ऊपर एक संरचना आप देख सकते हैं, ये क्या है, वर्तिकाग्र, और ये क्या होता है, चिपचिपा होता है, ठीक ना। मतलब इसमें कुछ भी आएगा स्टिक कर जाएगा, ठीक ना। अगर इसमें परागकण आएगा, ठीक ना, तो स्टिक कर जाएगा, मतलब कि चिपक जाएगा। वर्तिकाग्र ही परागकणों को ग्रहण करता है। कहने का मतलब इसका मुख्य कार्य क्या होता है, परागकणों को ग्रहण करना, ठीक ना। तो ये यहाँ पे जब भी परागकण आएगा तो यहाँ पे चिपक जाएगा वर्तिकाग्र से। अगला टॉपिक है निषेचन पूर्व संरचनाएं एवं घटनाएं, ठीक ना। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं निषेचन पूर्व कितनी संरचनाएं बनती हैं, ठीक ना, और कौन कौन सी घटनाएं होती हैं। पुंकेसर, पुमंग फूल का नर जनन अंग है। पुमंग की प्रत्येक इकाई पुंकेसर कहलाती है, ठीक ना। तो पूरे क्या कहते हैं नर भाग को हम लोग पुमंग कहते हैं, ठीक ना, पुमंग या फिर पुंकेसर कह सकते हैं। और उसकी जो प्रत्येक इकाई, मतलब अगर किसी एक की बात कर रहे हो तो उनको हम लोग क्या कहेंगे, पुंकेसर कहेंगे, ठीक ना। जैसे कहने का मतलब इसमें इसमें दो हैं, ठीक ना, तो इन दोनों को संयुक्त रूप से हम लोग कहेंगे, मतलब मिला के कहना होगा तो हम लोग इन्हें क्या कहेंगे, पुमंग कहेंगे, ठीक ना। अगर किसी एक की बात हो रही हो इस पुष्प में तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, पुंकेसर कहेंगे, ठीक ना, मतलब किसी एक की बात हो रही हो। अब हमारा अगला टॉपिक है पुंकेसर के भाग, ठीक ना। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि पुंकेसर के मुख्यतः दो ही भाग होते हैं, पहला है पुतंतु और दूसरा क्या है, परागकोश, ठीक ना। तो आने वाली स्लाइडों में हम लोग इनको एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक ना। तो हमारा पहला भाग है पुतंतु। अब आइए देखें पुतंतु होता क्या है। पतला डंठल जिसके अंतिम सिरे पर एक संरचना होती है जिसे पुतंतु कहते हैं, ठीक ना। आप देख सकते हैं इस चित्र में ये क्या है, पतली डंठल जैसी संरचना होती है, ठीक ना, जिसके अंतिम सिरे पर एक संरचना होती है जिसका नाम क्या होता है, परागकोश होता है। पुतंतु का दूसरा छोर पुष्प के पुष्पासन या पुष्प दल से जुड़ा होता है, ठीक ना। दूसरा छोर हमारा क्या हुआ, ये नीचे वाला हमारा क्या है, दूसरा छोर, ठीक ना। तो पुष्पासन और पुष्प दल क्या होते हैं, चलिए आपको हम चित्र में दिखाते हैं। आप ये देखो संरचना जो देख रहे हैं, ठीक ना, ये क्या है, हमारी पुष्पासन है, ठीक ना। जहाँ पे ये जुड़ा हुआ है ये कौन सी संरचना है, पुष्पासन है, ठीक ना। और जो ये पीली वाला संरचना है ये क्या है, पुष्प दल है, ठीक ना। तो ये कहाँ पे जुड़ा होता है, पुष्पासन या फिर पुष्प दल से जुड़ा होता है। अब हम पुंकेसर का दूसरा मुख्य भाग पढ़ेंगे, वो क्या है, परागकोश। परागकोश को इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, एंथर कहते हैं। चलिए आइए अब इसके बारे में पढ़ते हैं। पुंकेसर का फूला हुआ ऊपरी भाग परागकोश कहलाता है। तो ये जो पूरी संरचना दिख रही है, ठीक ना, इसको हम लोग क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं, ठीक ना। और जो ये इसका ऊपर फूला हुआ ऊपरी भाग है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, परागकोश कहते हैं। पुंकेसर का परागकोश परागकण उत्पन्न करता है, ठीक ना। तो इसी परागकोश के अंदर क्या उत्पन्न होते हैं, परागकण। जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं, इसी परागकोश में क्या उत्पन्न हो रहा है, हमारा परागकण उत्पन्न हो रहा है और उन्हें अपने भीतर रखता है। तो देख सकते हैं परागकण इसके भीतर है। परागकणों में पौधे का नर युग्मक पाए जाते हैं, ठीक ना। तो परागकण के अंदर ही, मतलब कि इसी परागकण के अंदर पौधे का क्या पाया जाता है, नर युग्मक पाया जाता है, ठीक। एक प्रारूपी आवृत बीजी परागकोश दो पालियों का बना होता है। तो जो ये परागकोश है हमारा कितनी पालियों का बना होता है, दो पालियों का। मतलब अगर इसको हम बीस ऐसे डिवाइड करें, ठीक ना, तो ये कितने पालियों का बना है, मतलब कि एक ये हिस्सा और एक ये हिस्सा, ठीक ना। तो ये कितने पालियों का बना है हमारा, दो पालियों का बना होता है, ठीक।
तथा प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, इन्हें द्विकोष्ठी कह सकते हैं, ठीक ना। तो आप देख सकते हैं कि एक इसकी एक पाली में कितने कोष्ठ हैं, दो कोष्ठ हैं, ठीक ना। और इसकी एक पाली में कितने कोष्ठ हैं, दूसरी पाली में दो कोष्ठ, ठीक ना। तो मतलब कि ये क्या होते हैं, प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, मतलब कि एक पाली में दो कोष्ठ और इधर वाले भी एक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, ठीक ना। परागकोण एक चतुष्कोणीय संरचना है, देख सकते हैं एक दो तीन चार, ठीक ना। तो इसी परागकोश को हम लोग क्या कहेंगे, चतुष्कोणीय संरचना कहेंगे, जिसमें चारों कोनों पर लघु बीजाणुधानी समाहित होते हैं। कहने का मतलब कि ये जो संरचना है, ठीक ना, एक कोना, दो कोना, तीन कोना, चार कोना, ठीक ना। तो इन्हीं चारों कोनों पर क्या होती है, लघु बीजाणुधानी क्या होती है, समाहित होती है, मतलब इसी के अंदर क्या होती है, लघु बीजाणुधानी प्रेजेंट होती है। या लघु बीजाणुधानी आकार में विकसित होकर परागपुट बनाते हैं, ठीक ना। तो यही जो लघु बीजाणुधानियाँ होती हैं, ठीक ना, ये आगे चल के किसका निर्माण करती हैं, परागपुट का निर्माण करती हैं, ठीक ना। और परागपुट के अंदर ही क्या कहते हैं, परागकण होते हैं। परागपुट कहने का मतलब कि एक खाली स्थान जहाँ पे परागकण रहते हैं। अब हम अपना अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं लघु बीजाणुधानी की संरचना, ठीक ना। इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम, ठीक ना। तो हम लोग देखें कि जो लघु बीजाणुधानी होती है, ठीक ना, वो कैसी दिखती है हमारी, ठीक ना, और उसके क्या क्या भाग हैं, ठीक। एक प्रारूपी लघु बीजाणुधानी प्रारंभ में गोलाई में प्रकट होती है, जो बाद में चलकर चतुष्कोणीय हो जाती है, ठीक ना। तो पहले ये कैसी संरचना होती है, गोल गोल संरचना होती है, उसके बाद चल के कैसी हो जाती है, चतुष्कोणीय संरचना हो जाती है। कहने का मतलब एक दो तीन चार, ठीक ना। तो ये कैसी संरचना हो गई, चतुष्कोणीय संरचना हो गई, ठीक ना। वह सामान्यतः चार भित्तियों से आवृत होती है, ठीक ना। तो इसमें कितनी भित्तियाँ होती हैं हमारी, चार भित्तियाँ होती हैं, मतलब कि इसके चार भाग होते हैं, ठीक ना। इसके मतलब इसमें चार दीवारें होती हैं, नहीं, या फिर कह ले सकते हैं कि इसमें चार परत होती है। पहली परत का नाम क्या है, बाह्य त्वचा, ठीक ना, जिसे हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, एपिडर्मिस कहते हैं, ठीक ना। तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक ना, इसी को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, अंतस्त्वचा कहते हैं। क्या कहते हैं, अंतस्त्वचा, ठीक ना। तो जो बाहर की त्वचा, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, अंतस्त्वचा कहेंगे, ठीक ना। और इसमें अंतस्त्वचा ये है, ठीक ना, ये देखिए जो बाहरी लेयर आपको इस संरचना में दिख रही है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, अंतस्त्वचा कहेंगे, ठीक ना। और जो ये संरचना बाहर बाहर की ओर आपको दिख रही है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, अंतस्त्वचा कहेंगे, ठीक ना। आप ये जो संरचना देख रहे हैं, आप ये गोला सा जो है, ठीक ना, इसको और जूम करके या फिर और माइक्रोस्कोप से देखा गया तो ये संरचना कुछ ऐसी दिखाई देती है लघु बीजाणुधानी की, ठीक ना। बाह्य परत होती है, एकल परत होती है, मतलब ये बाहरी परत होती है और अकेली होती है, ठीक ना, मतलब कि एक ही परत होती है, मतलब कि एक ही दीवार से घिरी होती है। परिपक्व परागकोश के लिए सुरक्षा प्रदान करती है। तो ये जो परागकोश जब परिपक्व मतलब कि जब मैच्योर हो जाता है, मतलब कि जब बड़ा हो जाता है, ठीक ना, उसको क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक ना। और अगला काम है स्फुटन में मदद करती है। स्फुटन मतलब कि जब इसमें स्फुटित होगा, मतलब कि जब ये संरचना स्फुटित होगी, ठीक ना, तब इसके अंदर के जो परागकण बने रहेंगे वो क्या करेंगे, वो बाहर आएंगे। हमारी दूसरी त्वचा है अंतःस्थीसियम, ठीक ना। तो जो आप ये संरचना देख रहे हैं दूसरी, जो इसके अंदर ही जो ये संरचना पाई गई, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, अंतःस्थीसियम कहेंगे, ठीक ना। और इसमें अंतःस्थीसियम हमको ये दिख रहा है, ठीक ना। तो ये जो दूसरी लेयर आपको दिख रही है पूरी यहाँ से यहाँ तक, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, अंतःस्थीसियम कहेंगे। बाह्य त्वचा की नीचे वाली परत क्या कहलाती है, अंतःस्थीसियम कहलाती है, ठीक ना। तो जो दूसरी परत है हमारी क्या है, अंतःस्थीसियम कहलाती है। अंतःस्थीसियम की दीवार के टूटने में अल्फा सेलुलोज मदद करता है, ठीक ना। जो अंतःस्थीसियम की जो दीवार है इसको टूटने में कौन मदद करता है, अल्फा सेलुलोज मदद करता है, ठीक ना। हमारा तीसरा भाग है लघु बीजाणुधानी का मध्य परतें, ठीक ना। बीच की परतों को मध्य परत कहा जाता है। यह परतें प्रायः शीघ्र नष्ट हो जाती है, ठीक ना। तो जो बीच की परतें हैं, मतलब कि जो ये तीसरी परत है, ठीक ना, जो इसके अंदर वाली जो आप ये परत देख रहे हैं, ठीक ना, ये जो तीसरी लेयर आप देख रहे हैं अंदर की ओर, ठीक ना, ये क्या है हमारी मध्य परतें हैं, ठीक ना। जो आप ये तीसरी लेयर पूरी देख रहे हैं, ठीक ना, ये कौन सी लेयर कहलाती है हमारी, मध्य परतें कहलाती हैं, ठीक ना। अंतः भाग में एक पदार्थ स्रावित होता है जो परागकोश की परिपक्वता और परागकणों के पोषण में मदद करते हैं, ठीक ना। तो इसके अंदर क्या कहते हैं, एक भाग होता है, ठीक ना, जो परागकोश को बड़े होने में मदद करता है, मतलब परिपक्वता, और परागकणों के पोषण में, मतलब कि परागकणों के पोषण में भी मदद करता है, ठीक ना।
हमारे लघु बीजाणुधानी की संरचना का चौथा भाग है टैपिटम। आइए पढ़ते हैं कि टैपिटम होता क्या है। यह मध्य परत के अंदर की ओर की परत होती है, ठीक ना। तो ये कौन सी परत होती है, ये मध्य परत के अंदर की परत होती है, जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं। ये क्या है हमारा टैपिटम, ठीक ना। टैपिटम हमारा क्या है, मध्य परत के अंदर है, ठीक ना। ये इसमें हम लोग देखेंगे ये क्या है हमारा टैपिटम, ये जो बाहर संरचना आपको दिख रही है, ठीक ना, ये क्या है हमारी टैपिटम है, ठीक। यह विकासशील परागकणों को पोषण देती है, ठीक ना। तो इसका काम क्या होता है, जो विकासशील जो परागकण होते हैं, ठीक ना, तो मतलब कि जो परागकण विकसित हो रहे होते हैं, ठीक ना, उनको क्या प्रदान करती है, पोषण प्रदान करती है, ठीक ना। तो इसका मुख्य कार्य क्या है, विकासशील परागकणों को पोषण प्रदान करना। टैपिटम की कोशिकाएं सघन जीव द्रव से भरी होती हैं, ठीक ना। तो जो ये कोशिकाएं होती हैं ना, ठीक ना, बहुत ही घने जीव द्रव से भरी होती हैं, ठीक ना। सामान्यतः एक से अधिक कोशिका से युक्त होती हैं, ठीक ना। तो इसमें एक से अधिक कोशिकाएं होती हैं तथा परागकणों के बाह्य चोल का निर्माण करती हैं। कहने का मतलब जो परागकण की जो बाहरी परत होती है, ठीक ना, उसका निर्माण करती हैं ये। हमारा अगला टॉपिक है लघु बीजाणुधानी। इसके पहले हम लोग पढ़ रहे थे लघु बीजाणुधानी की संरचना, अब हम लोग पढ़ेंगे लघु बीजाणुधानी होती क्या है। बीजाणुजनन कोशिकाएं जब लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं का काम करने लगती हैं तब उनमें अर्धसूत्री विभाजन होता है। जो आप ये कोशिका देख रहे हैं ये क्या है, लघु बीजाणु मातृ कोशिका है, ठीक ना। अब इसमें क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा, मतलब कि गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। कहने का मतलब अगर गुणसूत्र की संख्या पहले बत्तीस थी तो अब कितनी हो जाएगी, सोलह हो जाएगी।
जिसके फलस्वरूप चार अगुणित स्पोर्स बनते हैं जिन्हें माइक्रोस्पोर्स कहते हैं, ठीक ना। तो इसके फलस्वरूप कितने स्पोर्स बने, चार अगुणित स्पोर्स बने, ठीक ना। मतलब इसमें गुणसूत्रों की संख्या कैसी है, आधी है, ठीक ना। तो इन्हीं को हम लोग क्या कहेंगे, माइक्रोस्पोर्स कहेंगे।
ये चारों स्पोर्स चतुष्कों में व्यवस्थित रहते हैं। तो जो आप ये व्यवस्था देख रहे हैं ये चतुष्क के रूप में व्यवस्थित हैं। पराग मातृ कोशिका या लघु बीजाणु मातृ कोशिका द्विगुणित होती है। तो पराग मातृ कोशिका को ही हम लोग लघु बीजाणु मातृ कोशिका कह सकते हैं। यह कैसी होती है, द्विगुणित होती है, अर्थात इनके केंद्रकों में दो संख्या वाले गुणसूत्र रहते हैं। कहने का मतलब कि गुणसूत्र की संख्या कैसी होगी, दुगनी होगी, ठीक ना। मतलब कि स्टार्टिंग में जो गुणसूत्रों की संख्या होगी वो दुगनी होगी। प्रत्येक मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो ये हमारी क्या है, मातृ कोशिका है, और इसके अंदर क्या हुआ है, अर्धसूत्री विभाजन हुआ है। तो आप देख सकते हैं इसमें क्या हुआ, एक अर्धसूत्री विभाजन से दो केंद्रक बने हैं, इसमें दो अर्धसूत्री विभाजन से चार केंद्रक बने हैं। इस तरह से बने चारों केंद्रकों में क्रोमोसोम की संख्या मातृ कोशिका की आधी या अगुणित रह जाती है। तो जो इस तरीके से क्या कहते हैं चारों केंद्रक बने हुए हैं, ठीक ना, इसमें जो गुणसूत्रों की संख्या है वो कैसी हो गई है, आधी हो गई है। अगर एक मैं एक एग्जांपल लेके बताऊं तो अगर जैसे कि पहले की गुणसूत्रों की संख्या अगर तीस है, ठीक ना, तो वो अब घट के कितनी हो चुकी है, आधी हो चुकी है। मतलब कि अब इसमें कितने हैं, पंद्रह पंद्रह ही क्रोमोसोम हैं, ठीक ना। तो इस तरीके से इसमें क्या होता है कि क्रोमोसोम की संख्या कैसी हो जाती है, मातृ कोशिका से आधी हो जाती है।
अब हम पढ़ने जा रहे हैं लघु बीजाणुधानी की अगली स्लाइड। पराग मातृ कोशिका से अर्धसूत्री विभाजन द्वारा लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया को लघु बीजाणु जनन कहते हैं। कहने का मतलब ये क्या थी, हमारी पराग मातृ कोशिका थी, ठीक ना। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, लघु बीजाणु मातृ कोशिका कहते हैं। अगर इससे हमारा क्या बन रहा था, माइक्रोस्पोर्स। माइक्रोस्पोर को ही हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, लघु बीजाणुधानी कहते हैं। तो जब पराग मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होगा, ठीक ना, उससे क्या बनेंगे, लघु बीजाणु बनेंगे, ठीक ना। लघु बीजाणु को ही इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, माइक्रोस्पोर कहते हैं, ठीक ना। तो इसकी बनने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, लघु बीजाणु जनन कहते हैं। परागकोश के परिपक्व तथा स्फुटित होने के बाद लघु बीजाणु परागकोशों के रूप में विकसित हो जाते हैं। तो जब परागकोश परिपक्व यानी बड़ा हो जाता है तथा स्फुटित मतलब कि जब उसके अंदर से जो पूरा वाटर कंटेंट है, मतलब कि जो उसका पानी होता है, ठीक ना, पूरा सूख जाता है उसमें, मतलब कि सेल के अंदर जितना पानी होता है वो सूख जाता है। तो उसके बाद क्या होता है, लघु बीजाणु परागकोश के रूप में विकसित हो जाता है, ठीक ना। प्रत्येक लघु बीजाणु धानी के अंदर कई हजार लघु बीजाणु और पराग निर्मित होते हैं। तो हर लघु बीजाणु धानी के अंदर कई हजार लघु बीजाणु, ठीक ना, और पराग, पराग को ही हम लोग क्या कहते हैं, परागकण कहते हैं, ठीक ना। तो कई हजार लघु बीजाणु और पराग निर्मित होते हैं, ठीक ना। ये परागकण परागकोश के स्फुटन के साथ मुक्त होते हैं। तो जब परागकोश क्या कहते हैं, फट जाता है तो परागकण क्या होते हैं, वहाँ से मुक्त हो जाते हैं, ठीक ना। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, स्फुटन कहते हैं।
जैसा कि आप ये चित्र देख रहे हैं, ये किसका चित्र है? लघु बीजाणुधानी का चित्र है, ठीक ना। और ये क्या है? हमारी पराग मातृ कोशिका, या फिर कह लीजिए इसी को हम लोग लघु बीजाणु मातृ कोशिका भी कहते हैं। जब इसमें अर्धसूत्री विभाजन एक हुआ तो इसमें केंद्रकों की संख्या कितनी हो गई? दो। जब इसमें अर्धसूत्री विभाजन दो हुआ तो इसमें केंद्रकों की संख्या कितनी हो गई? चार। और ये जो चारों केंद्रक हैं ये कैसे हैं? अगुणित है। उसके बाद ये चतुष्क के रूप में व्यवस्थित हो जाते हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? चतुष्क कहते हैं, ठीक ना। उसके बाद ये चतुष्क आगे चल के किसका निर्माण करता है? लघु बीजाणु का निर्माण करता है। तो जब इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? लघु बीजाणु जनन कहते हैं। अब आने वाली स्लाइडों में हम लोग पढ़ेंगे कि आगे की कहानी क्या होती है, ठीक ना। अभी तक हम लोग यहाँ से सिर्फ यहाँ तक पढ़े हैं, ठीक ना। अब आने वाली स्लाइडों में हम लोग और भी चीज़ें पढ़ेंगे। अब हम पढ़ेंगे कि परागकण क्या होता है। जब लघु बीजाणु के चारों ओर भित्ति बन जाती है तो उसे परागकण कहते हैं। कहने का मतलब जब लघु बीजाणु जो होता है उसके अगर चारों ओर क्या कहते हैं एक दीवार बन जाए या फिर एक भित्ति बन जाए तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे? परागकण कहते हैं। अलग अलग प्रजातियों के परागकण व्यास, आकार, रंग रूप एवं बनावट में भिन्न भिन्न दिखाई देते हैं। जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं, जो अलग अलग प्रजातियों के परागकण हैं उनका रंग रूप भी अलग अलग है, उनकी बनावट भी अलग अलग है और अलग अलग प्रजातियों में ये अलग अलग पाए जाते हैं। एक कोशिक अगुणित, और ये एक कोशिक होते हैं मतलब कि एक कोशिका के बने होते हैं, और ये अगुणित होते हैं मतलब गुणसूत्रों की संख्या हमेशा आधी रहती है पहले से। गोलाकार व्यास में पच्चीस से पचास माइक्रोमीटर, कहने का मतलब जो ये गोला होता है ये व्यास में लगभग पच्चीस से पचास माइक्रोमीटर तक हो सकता है, इनके बीच कुछ भी हो सकता है। अब हम पढ़ेंगे परागकण की संरचना। आइए देखते हैं कि परागकण की संरचना में क्या क्या चीज़ें होती हैं। बाह्य चोल, पहला भाग क्या है? बाह्य चोल। आप इस चित्र में देख सकते हैं ये जो बाहरी परत आपको दिख रही है ये हरी हरी डार्क ग्रीन में, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? बाह्य चोल कहते हैं। कठोर बाह्य भित्ति को बाह्य चोल कहते हैं, मतलब कि ये जो भित्ति होती है बहुत ही कठोर होती है। या बाह्य भित्ति स्पोरोपोलेनिन की बनी होती है, तो जो ये जिससे बनी होती है उसका नाम क्या होता है? स्पोरोपोलेनिन होता है, ठीक ना। स्पोरोपोलेनिन रासायनिक तथा जैविक निम्नीकृत प्रतिरोधक होता है। कहने का मतलब कि कोई भी ऐसा रसायन या कोई भी ऐसा केमिकल या भी कोई ऐसा क्षार या कोई भी ऐसा एंजाइम अभी तक ऐसा नहीं बना हुआ है जो इसकी लेयर को तोड़ सके या फिर अपघटित कर सके। कहने का मतलब इसका जैविक निम्नीकृत करना मतलब कि ये जैविक रूप से इसको तोड़ना नामुमकिन सा है, ठीक ना। मतलब कि ये बहुत ही प्रतिरोधक क्षमता इसमें ज़्यादा होती है। हमारा दूसरा भाग है परागकण का अंतःचोल। परागकण की आंतरिक भित्ति को अंतःचोल कहते हैं, मतलब कि जो आप ये हरी कलर की लाइन देख रहे हैं ये अंदर वाली लाइन, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? अंतःचोल कहते हैं। मतलब जो बाह्य चोल के अंदर हो, ठीक ना, उसे हम क्या कहेंगे, अंताचोल कहेंगे, ठीक ना। मतलब कि ये हमारी दूसरी परत होती है। या एक पतली व सतत परत होती है, और ये पतली भी होती है, सतत होती है। सतत मतलब कि जैसे कि ये जो आप लेयर देख रहे हैं, ठीक ना, यहाँ पे एक जनन छिद्र है, ठीक ना। ये लेयर क्या है, सतत नहीं है, मतलब कि पूरी तरीके से इसको घेरे नहीं हुई है, लेकिन जो अंदर वाली परत है वो क्या है, पूरी तरीके से क्या है, सतत है, मतलब कि निरंतर है, कहीं पे भी ये टूटी नहीं हुई है, ठीक ना। या परत सेलुलोज व पेक्टिन की बनी होती है। तो ये जिस मटेरियल से बनी होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सेलुलोज व पेक्टिन कहते हैं। हमारा अगला भाग है जनन छिद्र। परागकण के बाह्य चोल आवरण में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें जनन छिद्र कहते हैं। तो जो ये आप देख रहे हैं परागकण का जो बाहरी आवरण है, इसमें क्या है, एक छोटा सा छिद्र है, देखिए ये, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जनन छिद्र कहते हैं, ठीक ना। इंग्लिश में इसका नाम क्या है, जर्मपोर, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जनन छिद्र कहते हैं, ठीक ना। इन छिद्रों से ही पराग नली निकलती है। कहने का मतलब जो ये छिद्र है ना, यहीं से क्या है, पराग नली का निर्माण होता है। अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि पराग नली की संरचना होती कैसे है। आप जो ये संरचना देख रहे हैं, ये नीचे की ओर जो गई है, ठीक ना, परागकण से निकली हुई जो ये संरचना आपको इतनी लंबी सी दिख रही है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पराग नली कहते हैं, ठीक ना। इसी के अंदर क्या होते हैं, नर युग्मक पाए जाते हैं, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पराग नली कहते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं लघु युग्मक जनन। चलिए शुरू करते हैं। परागकण का जीव द्रव्य एक प्लाज्मा भित्ति से आवृत होता है। कहने का मतलब जो परागकण का जीव द्रव्य है, मतलब कि ये जो अंदर है भाग, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, जीव द्रव्य कहेंगे, ठीक ना। ये एक प्लाज्मा भित्ति से आवृत होता है, मतलब कि एक ये प्लाज्मा भित्ति से ढका होता है। जब परागकण परिपक्व होता है तब उसमें दो कोशिकाएं समाहित होती हैं, और जब परागकण बड़ा हो जाता है उसमें दो कोशिकाएं समाहित होती हैं, मतलब कि एक कोशिका के अंदर ही क्या होती है, दूसरी कोशिका समाहित होती है। पहला क्या है, कायिक कोशिका, और दूसरा क्या है हमारा जनन कोशिका। आप इस चित्र में देख सकते हैं, ये जो ऊपर की ओर कोशिका दिख रही है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कायिक कोशिका कहते हैं, और जनन कोशिका। और जो आप नीचे ये जो कोशिका देख रहे हैं, ये छोटी सी जो देख रहे हैं, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जनन कोशिका कहते हैं। परागकण से पूर्व विकसित नर युग्मोद्भिद बनने तक की सभी क्रियाओं को मिलाकर लघु युग्मक जनन कहते हैं। तो जब तक परागकण बना ना हो, ठीक ना, तो परागकण से पूर्व विकसित नर युग्मोद्भिद बनने तक, मतलब कि नर युग्मक बनने तक की सभी क्रियाओं को मिलाकर हम लोग क्या कहते हैं, लघु युग्मक जनन कहते हैं। मतलब कि परागकण से बनने से लेकर, ठीक ना, और परागकण के अंदर नर युग्मक बनने तक की प्रक्रिया को ही हम लोग क्या कहते हैं, लघु युग्मक जनन कहते हैं। परागकण के केंद्रक में सूत्री विभाजन होता है। इस विभाजन के फलस्वरूप दो असमान कोशिकाएं बनती हैं। तो परागकण के केंद्रक में कौन सा विभाजन होता है, सूत्री विभाजन होता है। तो इस केस में जो गुणसूत्रों की संख्या रहती है वो समान रहती है, ठीक ना, लेकिन इस विभाजन के फलस्वरूप दो असमान कोशिकाएं बनती हैं। कहने का मतलब कोशिकाओं का जो आकार होता है वो कैसा होता है, असमान होता है। देख सकते हैं जैसे कि आप लोग इस चित्र में ऊपर जो कोशिका दिख रही है कैसी है, थोड़ी सी बड़ी दिख रही है आपको, और जो नीचे कोशिका है वो कैसी है, छोटी है, ठीक ना। तो इसके फलस्वरूप किसका निर्माण हुआ, दो असमान कोशिकाओं का निर्माण हुआ।
बड़ी कोशिका को कायिक कोशिका एवं छोटी कोशिका को जनन कोशिका कहते हैं। जो आप ये ऊपर कोशिका देख रहे हैं, ठीक ना, ये बड़ी है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कायिक कोशिका कहते हैं, एवं छोटी कोशिका को हम लोग क्या कहते हैं, जनन कोशिका कहते हैं। जो ये नीचे आप कोशिका देख रहे हैं इसी को हम लोग क्या कहते हैं, जनन कोशिका कहते हैं। जनन कोशिका कायिक कोशिका के जीव द्रव्य में तैरती रहती है, ठीक ना। जो आप ये कोशिका देख रहे हैं, ठीक ना, आपको ये जो कोशिका ऊपर दिख रही है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कायिक कोशिका कहते हैं। तो इसी के जीव द्रव्य मतलब कि जो इसका लिक्विड होता है, ये बाहर आप देख रहे हैं, ये किसका क्या है, जीव द्रव्य। इसी में क्या है, जो जो जनन कोशिका होती है वो उसी में तैरती रहती है। या तंतु आकृति, मतलब कि यह किस आकृति की होती है, तंतु आकृति की होती है। घने जीव द्रव्य और एक केंद्रक वाला होता है, और ये घने जीव द्रव्य और इसमें केंद्रक की संख्या कितनी होती है, एक होती है। कायिक कोशिका पुनः विभाजित नहीं होती, परंतु जनन कोशिका या तो परागण से पूर्व या फिर पराग नलिका में विभाजित होती है। कहने का मतलब जो ऊपर वाली कोशिका है इसको हम लोग क्या कहते हैं, कायिक कोशिका कहते हैं, और जो नीचे कोशिका है इसको हम लोग क्या कहते हैं, जनन कोशिका कहते हैं। तो जो ये जनन कोशिका है ये आगे चल के किसका निर्माण करती है, पराग नलिका का निर्माण करती है। लेकिन जो ये कायिक कोशिका होती है आगे विभाजित नहीं होती है। जब परागकण के अंदर केवल कायिक कोशिका और जनन कोशिका होती हैं तो इस प्रकार के परागकणों को द्विकोशिकी कहते हैं। तो जो ये परागकण है ये कैसा है, द्विकोशिकी है। इसमें क्या है, सिर्फ जनन कोशिका है और क्या है, कायिक कोशिका है बस। साठ प्रतिशत से अधिक आवृत बीजी पादपों के परागकण द्विकोशिकीय अवस्था में झड़ते हैं या संगलित होते हैं। कहने का मतलब कि जो सात परसेंट से अधिक पौधे होते हैं, आवृत बीजी पादपों कहने का मतलब जिनके बीज ढके होते हैं, ठीक ना, तो उनका जो परागकण होता है, ठीक ना, वो द्विकोशिकीय अवस्था में झड़ता है, मतलब कि वो हमेशा द्विकोशिकीय अवस्था में नर युग्मक का निर्माण करता है। जब परागकण में जेनरेटिव केंद्रक के विभाजन के बाद दो नर युग्मक बनते हैं तब इस प्रकार के परागकण को तीन कोशिकीय कहते हैं। कहने का मतलब जो हमारे जेनरेटिव केंद्रक होता है, कहने का मतलब इसे जनन केंद्रक है, ठीक ना, क्योंकि ये जनन कोशिका के अंदर पाया गया है, ठीक ना। जब इसके अंदर विभाजन होता है तो क्या होता है, दो नर युग्मक का निर्माण होता है, ठीक ना। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तीन कोशिकीय परागकण कहते हैं। तो मतलब कि इसमें कोशिका कितनी हो जा रही है, तीन हो जा रही है, ठीक ना। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, तीन कोशिकीय परागकण कहेंगे। जो और ऊपर वाला जो है इसको हम लोग क्या कहेंगे, द्विकोशिकीय कहेंगे, ठीक ना। अब हम पढ़ेंगे परागकण की विशेषताएं। पहला है परागकणों की जीवन क्षमता। परागकणों की जीवन क्षमता सभी पौधों में अलग अलग होती है। इनकी जीवन क्षमता कुछ मिनटों से लेकर महीनों तक बनी रहती है। तो जो परागकणों की जीवन क्षमता होती है सभी पौधों में कैसी होती है, अलग अलग होती है। इनकी जीवन क्षमता कुछ समय से लेकर कुछ महीनों तक हो सकती है। पराग जीवन क्षमता परागकणों की वह क्षमता है जिसके द्वारा वह नर युग्मकों को भ्रूण कोश तक पहुंचाते हैं।
कुछ पौधे जैसे गेहूं, धान, मोथा आदि के परागकण अल्पजीवी होते हैं। तो जो कुछ पौधे होते हैं जैसे गेहूं हो गया, धान हो गया, मोथा हो गया, ठीक ना, तो इनके जो परागकण होते हैं वो कम समय तक जीवित रहते हैं। गेहूं, बाजरा आदि के परागकण अपनी जीवन क्षमता तीस मिनट के अंदर खो देते हैं। तो ये अल्पजीवी होते ही हैं, ठीक ना, तो इनकी जीवन क्षमता तीस मिनट की ही होती है, क्योंकि ये तीस मिनट के अंदर ही खो देते हैं अपनी जीवन क्षमता। सूर्यमुखी कुल के पौधे के परागकण अपनी जीवन क्षमता तीन घंटे के अंदर खो देते हैं और जो सूर्यमुखी कुल के पौधे होते हैं वो अपने परागकण की जीवन क्षमता तीन घंटे में ही खो देते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे परागकणों का भंडारण। परागकणों को द्रव्य नाइट्रोजन, जिसका तापमान minus one ninety degree Celsius होता है, में भंडारण किया जाता है। तो जो परागकण होते हैं उनको हम लोग द्रव्य नाइट्रोजन में रखते हैं। द्रव्य नाइट्रोजन का चित्र आप देख सकते हैं, जो ये नीचे आप देख रहे हैं, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, द्रव्य नाइट्रोजन कहते हैं, जिसका तापमान कितना होता है, minus one ninety degree Celsius होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ़ बन जाती है, ठीक ना, तो सोचिए कि ये तापमान कितना ज़्यादा ठंडा होगा। इस प्रकार भंडारित परागकणों का प्रयोग फसल प्रजनन में किया जाता है। तो जो इस प्रकार से हम लोग परागकणों को भंडारित करते हैं या फिर रखते हैं, तभी इनका हम प्रयोग फसल प्रजनन में कर सकते हैं। कई देश में फसली तथा जंगली पौधों के परागकणों का बैंक पराग बैंक बनाए गए हैं, ठीक ना। तो कई देशों में क्या कहते हैं, परागकणों को पराग बैंकों में भी रखा जाता है, ठीक ना। जैसे कि हम लोग ब्लड बैंक में ब्लड रखते हैं, तो ऐसे ही पराग बैंकों में हम लोग क्या रखते हैं, अलग अलग फसली तथा जंगली पौधे के परागकण को रखते हैं। अगली विशेषता है हमारी परागकण की, परागकण आहार, ठीक ना। तो परागकण को हम लोग आहार के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। परागकण पोषक तत्वों में भरपूर होते हैं। कहने का मतलब जो परागकण होते हैं उनमें पोषक तत्वों की मात्रा भरपूर रूप से होती है। इसी कारण स्वास्थ्यवर्धक खाद्य सामग्री के रूप में परागकणों का व्यवसाय हो रहा है, ठीक ना। इसी कारण क्या कहते हैं, ये स्वास्थ्यवर्धक खाद्य सामग्री के रूप में इनका व्यवसाय हो रहा है, मतलब कि इनका क्या कहते हैं, बिजनेस किया जा रहा है। आहार संपूरकों के रूप में पराग टैबलेट का उत्पादन किया जा रहा है, ठीक ना। आप नीचे देखेंगे कि ये क्या है, पॉलन टैबलेट है, ठीक ना। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पराग टैबलेट कहते हैं, जिसका यूज़ किस लिए किया जा रहा है, आहार संपूरक के रूप में किया जा रहा है। परागकणों में प्रोटीन, मिनरल्स तथा विटामिन, विशेषकर विटामिन बी की भरपूर मात्रा होती है। तो जो परागकण में क्या होता है, प्रोटीन भी होता है, मिनरल्स होता है और विटामिन होता है, ठीक ना। और विटामिन में सबसे ज़्यादा कौन सा विटामिन, विटामिन बी की मात्रा भरपूर होती है। आहार संपूरक है, खिलाड़ियों की कार्य दक्षता को बढ़ाता है, ठीक ना। आहार संपूरक कहने का मतलब क्या है कि आहार को ये पूर्ण करता है। जैसे कि कुछ आहार हम लोग लेते हैं, ठीक ना, तो उसमें हर प्रोटीन, हर विटामिन, हर मिनरल नहीं पाया जाता है, ठीक ना। तो उसको पूरा करने के लिए हम लोग कुछ अलग से भी अगर ले सकते हैं तो हम लोग पराग टैबलेट भी ले सकते हैं। इसको क्या कहा गया है, आहार संपूरक कहा गया है, ठीक ना। और ये खिलाड़ियों की कार्य दक्षता को बढ़ाता है, मतलब कि खिलाड़ी इससे और भी अच्छे से अपना काम कर सकते हैं और ज़्यादा देर तक कर सकते हैं। तो ये क्या करता है, खिलाड़ियों की कार्य दक्षता को बढ़ाता है।
अब हम पढ़ेंगे परागकण जनित एलर्जी। हम लोगों ने अभी तक परागकण की विशेषताएं पढ़ रहे थे। अब हम देखेंगे कि परागकण के नुकसान क्या होते हैं या फिर परागकण से कौन कौन सी हानियां होती हैं। यहाँ पे हेडिंग में थोड़ी सी मिस्टेक है, ठीक ना। यहाँ पे परागकण की विशेषताएं लिखा गया है, ठीक ना। तो ये विशेषताएं नहीं है, ये इसकी हानियाँ हैं या फिर इसके नुकसान हैं। पौधों की अनेक प्रजातियों के परागकण कुछ लोगों में गंभीर एलर्जी तथा श्वासनी वेदना पैदा करते हैं। घासों में दूब घास, जो आप ये चित्र देख सकते हैं वो क्या है, दूब घास का है। दूसरा क्या है, डाइकैथियम एनुलेटम, जो आप ये दूसरा चित्र देख सकते हैं ये किसका है, डाइकैथियम एनुलेटम का है। तो ये क्या करते हैं, एलर्जी या फिर श्वासनी वेदना पैदा करते हैं। और ये क्या है, घास हैं दोनों, ये दोनों क्या है, घास हैं। खरपतवार में रैगबीट, जिसको इंग्लिश में एम्ब्रोसा कहते हैं, तथा पार्थेनियम एलर्जी पैदा करते हैं। तो आप लोग ये जो दूसरा चित्र देख सकते हैं ये खरपतवार का है। इसमें पहला क्या है, रैगबीट है, ठीक ना, और ये दूसरा क्या है, ये पार्थेनियम है। पार्थेनियम को ही हम लोग क्या कहते हैं, गाजर घास कहते हैं। वृक्षों में देवदार, यूकेलिप्टस आदि के परागकण प्रमुख एलर्जी कारक हैं। तो वृक्षों में भी क्या होते हैं, जो परागकण होते हैं वो भी क्या होते हैं, एलर्जी के कारक होते हैं। जैसे कि ये आप लोग जो चित्र देख रहे हैं ये किसका है, देवदार का है। और दूसरा क्या है, यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस क्या है, जिसको हम लोग सफ़ेदा या बल्ली कहते हैं आम भाषा में। तो वो क्या करते हैं, जो इनके परागकण होते हैं वो एलर्जी को फैलाते हैं। परागकण नाक द्वारा प्रवेश कर श्वासनी मार्ग की म्यूकस झिल्ली पर जमा हो जाते हैं। तो जो परागकण होते हैं वो नाक द्वारा अपने हमारे श्वसन मार्ग की म्यूकस झिल्ली पर जमा हो जाते हैं। ये दमा, श्वासनी शोथ उत्पन्न करते हैं। और ये क्या उत्पन्न करते हैं, दमा और श्वासनी शोथ को उत्पन्न करते हैं, ठीक ना, जिससे कि हम लोगों को श्वास लेने में दिक्कत होती है। भारतवर्ष में पार्थेनियम, पार्थेनियम को हम लोग क्या बोलते हैं, गाजर घास, अमेरिका से आयातित गेहूं के साथ आया था। तो जो ये पार्थेनियम है, ठीक ना, पार्थेनियम को हम लोग क्या कहते हैं, गाजर घास। तो ये जब अमेरिका से जो गेहूं आया था उसी के साथ हमारे भारत में ये घास आई थी, जो कि आज एलर्जी का प्रमुख कारण बनी हुई है।
अब हम पढ़ेंगे कि निषेचन पूर्ण संरचनाएं एवं घटनाएं, ठीक ना। अभी तक हम लोग नर में पढ़ रहे थे कि क्या कहते हैं निषेचन पूर्ण संरचनाएं एवं घटनाएं क्या होती हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे कि मादाओं में क्या होते हैं, निषेचन पूर्ण संरचनाएं एवं घटनाएं क्या क्या होती हैं। जयांग पुष्प का मादा जनन अंग होता है। इसमें नीचे की ओर फूला हुआ भाग अंडाशय कहलाता है। तो जो जयांग होता है पुष्प का कैसा भाग होता है, मादा भाग होता है, ठीक ना। और इसका नीचे फूला हुआ भाग क्या कहलाता है, अंडाशय कहलाता है। जैसा कि ये नीचे कैसा हुआ भाग है, फूला हुआ भाग है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, अंडाशय कहते हैं। और इंग्लिश में इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ओवरी कहते हैं। इसमें जुड़ी हुई एक पतली नलिकाकार संरचना होती है जिसे वर्तिका कहते हैं। जो ये ऊपर आप पतली सी संरचना देख रहे हैं, ठीक ना, ये नलिकाकार होती है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, वर्तिका कहते हैं। वर्तिका के ऊपर एक घुंडी हुई संरचना होती है जिसे वर्तिकाग्र कहते हैं। तो वर्तिका के ऊपर एक घुंडी रूपी संरचना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वर्तिकाग्र कहते हैं।
बहुत से अंडाप मिलकर जयांग बनाते हैं। तो बहुत ढेर सारे देखें, ये जो नीचे आप देख रहे हैं, ठीक ना, बहुत ढेर सारे अंडाप मिलकर किसका निर्माण करते हैं, जयांग का निर्माण करते हैं। जयांग जब मात्र एक स्त्री केसर से बना हो तब उसे एक अंडापी कहते हैं। कहने का मतलब जो जयांग हो, ठीक ना, वो सिर्फ एक अंडाप मतलब कि एक ओवरी का बना हो, मतलब कि जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं इसमें क्या है, सिर्फ एक ओवरी है, मतलब कि एक अंडाशय है, ठीक ना। तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, एक अंडापी कहेंगे। जब यह एक से अधिक स्त्री केसर से बना हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, बहु अंडापी कहेंगे। तो जब ये नीचे वाला जो भाग दिख रहा है, ठीक ना, ये बहुत ढेर सारे क्या कहते हैं अंडापों का बना हो या फिर बहुत ढेर सारे अंडाशय का बना हो, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, बहु अंडापी कहते हैं। जयांग में जब एक से अधिक अंडाप होते हैं तब वह दो प्रकार के हो सकते हैं। युक्त अंडापी, इस प्रकार के जयांग में स्त्री केसर एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। तो जो आप ये लोग देख रहे हैं जयांग, ठीक ना, जो इसका स्त्री केसर है, देखिए ये आपस में क्या है, दूस, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, ठीक ना। उदाहरण के तौर पे जैसे गुड़हल, सरसों, पापी, ठीक ना। तो ये जो पॉपी का चित्र है, ठीक ना, इसी में हमारा पुस्ता का दाना होता है, ठीक। तो इसमें आप देख सकते हैं जो ये स्त्री केसर है एक दूसरे से क्या हुआ है, जुड़ा हुआ है, तो इसलिए हम लोग क्या कहेंगे, युक्त अंडापी कहेंगे। वियुक्त अंडापी, इस प्रकार के जयांग में स्त्री केसर स्वतंत्र होते हैं। तो इस प्रकार के जयांग में क्या होते हैं, स्त्री केसर स्वतंत्र होते हैं, ठीक ना। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, ये स्वतंत्र है, ये स्वतंत्र है, ये स्वतंत्र है, ये स्वतंत्र है, ये स्वतंत्र है। तो ये आपस में क्या होते हैं, एक से अधिक होते हैं और कैसे होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। इसीलिए इन्हें क्या कहा गया है, वियुक्त अंडापी। जैसे उदाहरण के तौर पर ले लेते हैं चंपा मैग्रोलिया, ठीक ना। जो आप ये चित्र देख रहे हैं ये किसका है, चंपा का है, ठीक ना। तो इसके स्त्री केसर क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, ठीक ना। जो चंपा का स्त्री केसर होता है स्वतंत्र होता है, और जो पॉपी का स्त्री केसर होता है वो कैसा होता है, जुड़ा होता है। इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, युक्त अंडापी कहते हैं, और इसे हम लोग क्या कहते हैं, इस चित्र को वियुक्त अंडापी कहते हैं। अंडाशय के अंदर एक गर्भाशय गुहा होती है। इस कोष्ठक में एक या अनेक बीजांड रहते हैं। जैसा कि आप लोग ये चित्र देख सकते हैं, ठीक ना, ये हमारी क्या है, गर्भाशय गुहा है, ठीक ना। और इसमें आप देख सकते हैं एक से अधिक बीजांड है। तो इसमें कितने बीजांड हैं, छः, ठीक ना। तो ये जो बाहरी संरचना आपको दिख रही है ये फूली हुई, इसे हम लोग क्या कहते हैं, अंडाशय कहते हैं।
ठीक, अब हम पढ़ने जा रहे हैं बीजांड या गुरु बीजाणुधानी, ठीक ना।
और जो इसके अंदर संरचना है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बीजांड।
अब हम पढ़ेंगे कि बीजांड या गुरु बीजाणुधानी क्या होते हैं।
एक प्रारूप बीजांड में निम्न भाग होते हैं। तो आइए देखते हैं कौन कौन से भाग होते हैं एक बीजांड में। पहला है बीजांड वृत्त। बीजांड के बाहरी आवरण को अध्यावरण कहते हैं। तो जो ये पूरा बाहरी आवरण आप देख रहे हैं बीजांड को, इसको हम लोग क्या कहते हैं, अध्यावरण कहते हैं। जो बीजांड एक वृत्त, वृत्त मतलब क्या होता है, डंठल जैसी संरचना द्वारा अपरा से जुड़ा होता है। तो जो आप ये संरचना देख रहे हैं इसके ऊपर की पूरी संरचना क्या कहलाती है, बीजांड वृत्त कहलाती है, ठीक, जो कि आगे चल के अपरा से क्या होती है, जुड़ी होती है।
बीजांड वृत्त जिस स्थल पर बीजांड से जुड़ा रहता है उसे नाभिक कहते हैं। तो ये हमारा क्या है, बीजांड वृत्त है, ठीक ना, और ये हमारा पूरा क्या है, बीजांड, और जिस स्थल पे ये जुड़ा हुआ है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। नाभिक को इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, फनिकल कहते हैं, ठीक ना। तो ये हमारा क्या है, बीजांड वृत्त है, और ये हमारा पूरा क्या है, बीजांड है, और जो बीच का ये भाग दिख रहा है आपको, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। हमारा दूसरा भाग है अध्यावरण। यह बीजांड का संरक्षी आवरण होता है जो निषेचन के पश्चात बीज चोल का निर्माण करते हैं। तो ये जो आप आवरण देख रहे हैं दो ठो, ठीक ना, ये क्या है, अध्यावरण है, ठीक ना। ये किसका निर्माण करते हैं, बीज चोल। बीज चोल कहने का मतलब है जो बीज की क्या कहते हैं, परत होती है, उसका निर्माण करते हैं। प्रत्येक बीजांड में एक या दो अध्यावरण होते हैं। जो अध्यावरण बाहर की ओर होता है वो बाह्य अध्यावरण तथा जो अंदर की ओर होता है वो अंतावरण कहते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो बाहर की ओर आपको दिख रहा है इसको हम लोग क्या कहेंगे, बाह्य आवरण कहेंगे, और जो अंदर की ओर है उसको हम लोग क्या कहेंगे, अंतावरण कहेंगे, ठीक ना। और ये जो बाह्य आवरण होगा ये बीज की बाहरी चोल को बनाता है, और जो अंतावरण होता है वो बीज के अंदर की चोल को बनाता है, ठीक ना। तो ये आगे चल के किसका निर्माण करते हैं, बीज चोल का निर्माण करते हैं। हमारे बीजांड या गुरु बीजाणुधानी का अगला भाग है बीजांड द्वार। केवल बीजांड द्वार नामक आयोजित छोटे से रंध्र को छोड़कर अध्यावरण बीजांड को चारों तरफ से घेरे रहता है। तो ये छोटे से छेद को छोड़ के जो ये हमारा अध्यावरण होता है ये पूरे बीजांड को क्या करता है, घेरे रहता है, ठीक ना, सिर्फ इतना सा बीजांड द्वार को छोड़ के। बीजांड द्वारी सिरे के ठीक विपरीत निभाग कैलजा होता है जो बीजांड के आधारी भाग का प्रतिनिधित्व करता है। तो जो ये आप क्या देख सकते हैं, जो बीजांड द्वार के अपोजिट छोर पे है, मतलब कि इसके विपरीत छोर पे, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कैलजा सिरा कहते हैं या फिर निभागी सिरा कहते हैं। ये हमारा क्या है, बीजांड द्वार है, और ये हमारा क्या है, इसके अपोजिट जो है, एकदम विपरीत जो है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, कैलजल सिरा कहेंगे या फिर निभागी सिरा कहेंगे। हमारे गुरु बीजाणुधानी या बीजांड का अगला भाग है बीजांड काय। अध्यावरणी से घिरा हुआ कोशिकाओं का एक पुंज होता है जिसे बीजांड काय कहते हैं। तो जो अंदर की संरचना आप देख रहे हैं इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बीजांड काय कहते हैं। केंद्रक की कोशिकाओं में प्रचुरता से आरक्षित आहार सामग्री होती है। तो इसके अंदर क्या होते हैं, केंद्रक होते हैं, ठीक ना। इसी के अंदर क्या होते हैं, केंद्रक होते हैं, ठीक ना। और इसके अंदर संरक्षित मतलब कि इसके अंदर क्या होता है, आहार सामग्री स्टोर करके रखी जाती है। बीजांड का भ्रूण कोश या मादा युग्मोद्भिद बीजांड काय में स्थित होता है। तो जो क्या कहते हैं बीजांड का, ये क्या हमारा बीजांड का भ्रूण है, ठीक ना। ये किसके अंदर स्थित है, बीजांड काय के अंदर स्थित है। मतलब कि हमारा क्या है, पूरा बीजांड काय है, और जो आप ये अंदर वाली संरचना देख रहे हैं ये क्या हमारा भ्रूण कोश है। तो ये किसके अंदर स्थित है, बीजांड काय के अंदर स्थित है।
बीजांड काय का प्रयोग पोषण के लिए किया जाता है, और जो बीजांड काय का प्रयोग होता है वो किसके लिए किया जाता है? पोषण के लिए। मतलब कि ये बीजांड काय का मुख्य कार्य क्या है? भ्रूण कोश को पोषण प्रदान करना, क्योंकि इसके अंदर क्या होती है? आरक्षित आहार सामग्री संरक्षित रहती है, ठीक ना। तो जो क्या करती है आगे चल के भ्रूण कोश को पोषण प्रदान करती है। हमारा अगला भाग है भ्रूण कोश। एक बीजांड में सामान्यतः एक अकेला भ्रूण कोश होता है जो एक गुरु बीजाणु से निर्मित होता है। जो हमारे ये भ्रूण कोश है ये किससे निर्मित होता है? गुरु बीजाणु से निर्मित होता है या बीजांड काय से घिरा होता है। और ये किससे घिरा होता है? बीजांड काय से घिरा होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे भ्रूण कोश के निर्माण का विस्तृत अध्ययन। अब हम लोग देखेंगे कि भ्रूण कोश को डिटेल में ये कैसे इसका निर्माण होता है। क्रियाशील गुरु बीजाणु के केंद्रक समसूत्री विभाजन के द्वारा दो केंद्रकी बनाते हैं जो विपरीत ध्रुवों की ओर चले जाते हैं और दो न्यूक्लिएट भ्रूण कोश की रचना करते हैं। आप इस चित्र में देख सकते हैं, ठीक ना, इसमें क्या है, दो केंद्रकी हैं, ठीक ना, और ये एक इस ओर चला जाता है ऊपर की ओर और एक नीचे की ओर चला जाता है। तो ये कैसे हैं, विपरीत ध्रुवों की ओर चले जाते हैं, ठीक। और जो आप ये पूरा भ्रूण कोश देख रहे हैं ये कैसा है, दो न्यूक्लिएट भ्रूण कोश है, ठीक ना। तो ये क्या है, दो न्यूक्लिएट भ्रूण कोश की संरचना है। दो अन्य क्रमिक समसूत्री केंद्रीय विभाजन के परिणाम स्वरूप चार केंद्रीय और तत्पश्चात आठ केंद्रीय भ्रूण कोश की संरचना करते हैं। तो इसमें एक विभाजन और हुआ समसूत्री, जिसके कारण क्या बने, दो से चार केंद्रक बने, चार से फिर आप देखेंगे यहाँ पे चार से कितने बने, आठ केंद्रक बने, ठीक ना। तो दो से चार बने, चार से आठ बने, आठ केंद्रीय भ्रूण कोश की संरचना को बनाते हैं। यहाँ पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है कि सूत्री विभाजन सही अर्थों में मुक्त केंद्रक है। तो जो यहाँ पे विभाजन हो रहा है, ठीक ना, यहाँ पे केंद्रक एकदम मुक्त रूप से डिवाइड हो रहे हैं, दो से चार हो रहे हैं, चार से आठ हो रहे हैं, ठीक ना। ये विभाजन कैसा है, मुक्त रूप से विभाजन हो रहा है इसमें, जो केंद्रीय विभाजन से तुरंत ही कोशिका भित्ति रचना द्वारा नहीं अनुपालित किया जाता है। इस पॉइंट का कहने का मतलब ये है, इसमें केंद्रक का विभाजन तो हो रहा है लेकिन इसमें कोशिका का विभाजन नहीं हो रहा है अभी, ठीक ना। तो पहले इसमें केंद्रक पहले बढ़ जाता है या फिर विभाजित हो जाता है, उसके बाद इसके ऊपर क्या होता है, कोशिका विभाजन शुरू होता है। आठ न्यूक्लिएट चरण के पश्चात कोशिका भित्ति की नींव पड़ती है। आप लोग अब इस चित्र में देख सकते हैं, ठीक ना, ये हमारा क्या है, आठ न्यूक्लिएट चरण है, ठीक ना। इसके पश्चात हमको क्या हुआ, कोशिका भित्ति की नींव पड़ती दिखाई दे रही है। जैसे कि एक केंद्रक एक कोशिका भित्ति के अंदर है, दूसरा केंद्रक दूसरी कोशिका भित्ति के अंदर, तीसरा केंद्रक तीसरी कोशिका भित्ति के अंदर है। तो आठ न्यूक्लिएट चरण के पश्चात क्या होता है, कोशिका भित्ति की नींव पड़ने दिखाई देने लगती है, जो विशिष्ट प्रारूपी मादा युग्मोद्भिद या भ्रूण कोश के संगठन का रूप लेती है, ठीक ना। तो ये आगे चल के किसका रूप लेती है, मादा युग्मोद्भिद या भ्रूण कोश के संगठन का रूप लेती है।
आठ में से छः केंद्रीय, मतलब कि जो आठ में से छः केंद्रक होते हैं भित्ति कोशिकाओं से घिरे होते हैं। और जो आप ये देख सकते हैं ऊपर तीन और जो नीचे तीन है, ठीक ना, अलग अलग कोशिका में देखेंगे अलग अलग केंद्रक हो गए हैं, ठीक ना, एक दो तीन ये, और ऊपर देखेंगे एक दो तीन ये।
तो ये जो छह केंद्रक हैं ये अलग अलग कोशिका भित्ति से घिरे होते हैं और कोशिका में संयोजित हो जाते हैं और कोशिका में क्या हो जाते हैं, संयोजित हो जाते हैं। शेष दो न्यूक्लियाई केंद्रीय ध्रुवीय केंद्रक कहलाते हैं और जो बचे हुए जो केंद्रक हैं ये क्या कहलाते हैं, ध्रुवीय केंद्रक कहलाते हैं, जो अंड उपकरण के नीचे बड़े केंद्रीय कोशिका में स्थित होते हैं। तो आप ये नीचे देख सकते हैं ये क्या है, अंड उपकरण है और उसके नीचे आपको ये क्या दिखेगा, केंद्रीय ध्रुवीय केंद्रक दिखेगा। बीजांड द्वारी सिरे पर तीन कोशिकाएं एक साथ समूहीकृत होकर अंड उपकरण या समुच्चय का निर्माण करती हैं। तो ये जो संरचना होती है किस ओर होती है, बीजांड द्वारी सिरे पर होती है, ठीक ना। और ये तीनों मिलकर क्या बनाती हैं, अंड उपकरण का निर्माण कराती हैं, ठीक ना। एक दो तीन, ठीक ना, ये तीनों मिलकर क्या निर्माण करेंगी, अंड उपकरण का निर्माण करेंगी। इस अंड उपकरण के अंतर्गत दो सहायक कोशिकाएं तथा एक अंड कोशिका निहित होती है। मतलब इस अंड उपकरण में दो क्या कहते हैं, सहायक कोशिकाएं होती हैं। एक दो जो नीचे वाली कोशिका है ये क्या है, हमारी सहायक कोशिका है, और जो ऊपर आपको दिख रही है क्या है, अंड कोशिका है। बीजांड द्वारी छोर पर एक तंतुरूपी समुच्चय होता है। जो आप लोग ये हरी हरी संरचना देख रहे हैं इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तंतुरूपी समुच्चय कहते हैं। और ये किस ओर होता है, बीजांड द्वारी छोर पर होता है, जो सहायक कोशिकाओं में पराग नलिकाओं को दिशा निर्देश प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका काम क्या होता है, जो पराग नलिकाएं बनती हैं परागकण में, ठीक ना, उसको क्या करता है, दिशा दिखाता है ताकि वो बीजांड द्वारी सिरे से प्रवेश कर सके। तीन अन्य कोशिकाएं निभागीय छोर पर होती हैं, प्रतिव्यासांत कहलाती हैं। जो और तीन कोशिकाएं होती हैं वो किस छोर पर होती हैं, निभागी क्षेत्र पर होती हैं, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, कैलेजल क्षेत्र कहते हैं, ठीक ना। तो इस ओर कौन सी कोशिकाएं होती हैं, प्रतिव्यासांत कोशिकाएं होती हैं। दो ध्रुवीय न्यूक्लियाई जो अंड उपकरण के नीचे स्थित होते हैं उन्हें केंद्रीय कोशिका कहते हैं। और जो क्या कहते हैं, जो ध्रुवीय न्यूक्लियाई होते हैं वो कहाँ पे स्थित होते हैं, अंड उपकरण के नीचे की ओर स्थित होते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, ध्रुवीय न्यूक्लियाई कहलाते हैं। ये बार बार आप लोग देख रहे होंगे नीचे की ओर स्थित होता है, जबकि आपको इस चित्र में दिखेगा ये तो ऊपर की ओर है, लेकिन जो ये एन सी ई आर टी में जो संरचना बनाई गई है थोड़ी सी उल्टी बना दी गई है, ठीक ना। तो इस संरचना को अगर हम लोग उल्टा कर लेते हैं, मतलब कि इसको हम पलट लेते हैं, ठीक ना, तो आपको जो ये संरचना दिखेगी ये अंड उपकरण के नीचे दिखेगी। अगर आप लोग इसको उस साइड से देख लें, ऊपर से करके देख लें, अगर अपना मोबाइल घुमा के देखेंगे तो ये जो आपको संरचना दिख रही है वो किस साइड दिखेगी, नीचे की ओर दिखेगी, ठीक ना। तो यहाँ पे बार बार आपको नीचे स्थित होते हैं, ठीक ना, तो ये आपको बार बार दिखेगा कि नीचे की ओर तो ये स्थित है ही नहीं, ठीक ना। तो आप लोग इसको समझ लीजिएगा, ठीक। इस प्रकार से एक प्रारूपी आवृत बीजी भ्रूण कोश परिपक्व होने पर यद्यपि आठ न्यूक्लिकृत वस्तुता सात कोशिकीय होता है, ठीक ना। तो जब क्या कहते हैं एक भ्रूण कोश क्या कहते हैं परिपक्व हो जाता है आवृत बीजी पौधों में, ठीक ना, तो उसमें क्या होता है, आठ न्यूक्लियस होता है और सात कोशिकाएं होती हैं। कहने का मतलब जो केंद्रक होते हैं वो कितने होते हैं, आठ होते हैं। एक केंद्रक, दो केंद्रक, तीन केंद्रक, चार केंद्रक, पांच केंद्रक, छह केंद्रक, सात केंद्रक, आठ केंद्रक। तो केंद्रकों की संख्या कितनी होती है, वो आठ होती है, ठीक ना। और कोशिकाएं कितनी होती हैं, एक कोशिका और दो कोशिका, और ये तीसरी कोशिका हुई, और ये हमारी चौथी कोशिका हुई, और ये पांचवी कोशिका हुई, और ये छठवीं कोशिका, और ये दोनों मिला के एक कोशिका, ठीक ना। तो ये कितनी कोशिकाएं हो गई टोटल, सात कोशिकाएं। तो इसीलिए हम लोग इन्हें क्या कहेंगे, आठ न्यूक्लीकृत और सात कोशिकी अवस्था कहते हैं।
अब हम पढ़ेंगे परागण। परागण क्या होता है। परागकणों का परागकोश से मुक्त होकर विभिन्न विधियों द्वारा उसी पुष्प या उसी जाति के अन्य पुष्प के जायांग की वर्तिकाग्र तक पहुंचना परागण कहलाता है। तो जो परागण होता है, परागकण जब बन जाते हैं तो उसको वर्तिकाग्र तक पहुंचाने की प्रक्रिया ही परागण कहलाती है। सरल भाषा में अगर हम समझना चाहें तो ऐसे समझेंगे। अब हम पढ़ेंगे कि परागण के प्रकार। परागण के मुख्यतः तीन प्रकार होते हैं जो कि एन सी ई आर टी में दिए गए हैं। पहला है स्वयुग्मन, जिसको इंग्लिश में ऑटोगेमी कहते हैं। दूसरा है सजाति पुष्पी परागण, और तीसरा है हमारा पर परागण। आइए एक एक करके इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे।
हम लोग अब पढ़ेंगे परागण के पहले प्रकार को, जो कि है स्वयुग्मन, जिसको इंग्लिश में हम लोग ऑटोगेमी कहते हैं। इस प्रकार के स्वपरागण में एक पुष्प का परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचते हैं, अतः यह परागण एक ही पुष्प में होता है। कहने का मतलब ये हमारा एक पुष्प है और इसका जो कि नर भाग है परागकण, और क्या कहते हैं जो इसका वर्तिकाग्र है, एक ही पुष्प में पाया जाता है। तो जब इसका परागकण इसी वर्तिकाग्र पर जाके अंकुरित हो जाएगा तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे, स्वयुग्मन कहेंगे। कुछ पौधे जैसे कि वायला, ऑक्जेलिस तथा कोमेलिना दो प्रकार के पुष्प पैदा करते हैं। पहला है उन्नमिल परागणी पुष्प। आइए देखते हैं कि उन्नमिल परागणी पुष्प क्या होते हैं। अन्य प्रजाति के पुष्पों के समान ही होते हैं। तो जो ये पुष्प है ये हमारा क्या है, उन्नमिल परागणी पुष्प है। तो ये भी क्या है, अन्य प्रजातियों के पुष्पों के ही समान है, जिसके परागकोश एवं वर्तिकाग्र अनावृत होते हैं। कहने का मतलब जो ये पुष्प है और जो ये पुष्प है, ठीक ना, ये हमेशा क्या होता है, दिखता रहता है। मतलब कि अनावृत कहने का मतलब जो इसका परागकोश और जो वर्तिकाग्र है, ठीक ना, ये आप इसको देख सकते हैं एकदम आसानी से, जैसा कि आप लोग इस पुष्प में देख रहे हैं। दूसरा है हमारा अनुन्मिल परागणी पुष्प। आइए पढ़ते हैं इसके बारे में। अनुन्मिल परागणी पुष्प कभी भी अनावृत नहीं होते हैं। जो आप नीचे ये पुष्प देख रहे हैं जो कलिकाओं में है, ठीक ना, ये कौन से पुष्प होते हैं, अनुन्मिल परागणी पुष्प होते हैं, क्योंकि ये कभी खुलते नहीं, कभी अनावृत नहीं होते हैं, ठीक। इस प्रकार के पुष्पों में परागकोश एवं वर्तिकाग्र एक दूसरे के बिल्कुल नज़दीक स्थित होते हैं। तो जब ये जो कलिकाएं हैं जो जब खुलेंगे ही नहीं, ठीक ना, तो इसके परागकोश और जो वर्तिका है इसका, ठीक ना, वो एकदम नज़दीक में स्थित होता है। जब पुष्प कलिका में परागकोश स्फुटित होते हैं तब परागकण वर्तिकाग्र के संपर्क में आकर परागण को प्रभावित करता है। तो जब ये पुष्प कलिका है, ठीक ना, ये कलिका के अंदर ही जब क्या कहते हैं परागकोश स्फुटित होता है तो इसमें से जो परागकण निकलता है वो उसी के वर्तिकाग्र पर जाकर गिरता है, ठीक ना। अतः अनुन्मील परागणी पुष्प सदैव स्वयुग्मक होते हैं। तो इसका परागकण इसी के वर्तिकाग्र पर गिरा, ठीक ना। तो इस प्रकार के जो पुष्प होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, सदैव स्वयुग्मक होते हैं, क्योंकि ये जब पुष्प खुलेंगे ही नहीं, ठीक ना, तो दूसरा परागकण आके इस पर गिर नहीं सकता या फिर अंकुरित नहीं हो सकता। तो इसलिए हम लोग इनको क्या कहते हैं, सदैव स्वयुग्मक कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर वर्तिकाग्र पट क्रॉस या पर परागण अवतरण के अवसर नहीं होते हैं, क्योंकि ये जब पुष्प खुलेगा ही नहीं तो यहाँ पे पर परागण होने का कोई चांस ही नहीं है। दूसरा है हमारा सजातीय पुष्पी परागण। जब एक ही पादप के एक पुष्प के परागकणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्रों तक का स्थानांतरण है। तो जैसा कि हमारा ये एक पादप है, एक पुष्प ये रहा और दूसरा पुष्प ये रहा, ठीक ना। अब इसका परागकण क्या कहते हैं, इसके वर्तिकाग्र तक अगर पहुंच जाए, इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, सजातीय पुष्पी परागण, मतलब कि उसी जाति के उसी पौधे के दूसरे पुष्प पर। यद्यपि सजातीय पुष्पी परागण क्रियात्मक रूप से पर परागण है जिसमें एक कारक सम्मिलित होता है। कारक क्या करता है, परागकणों को वर्तिकाग्र तक पहुंचाता है, ठीक ना। तो इसमें जो कारक है वो क्या है, कीट है। तो ये क्रियात्मक रूप से क्या है, इसमें एक कारक क्या कहते हैं, सम्मिलित होता है। सजातीय पुष्पी परागण लगभग स्वयुग्मन जैसा ही है, क्योंकि इसमें परागकण उसी पादप से आते हैं। तो पौधा इसमें क्या होता है, एक ही होता है, तो जिसका परागकण होता है किसी दूसरे पौधे से नहीं आ रहा है, तो जो कि परागकण है उसी पौधे से आ रहे हैं, ठीक ना। तो ये हमेशा किस तरीके का होता है, स्वयुग्मन जैसा ही होता है, ठीक। अब हम पढ़ेंगे परागण के तीसरे प्रकार को, जो कि है परपरागण, जिसको कि इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं। जब एक पौधे के परागकण उसी जाति के किसी दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र पर आ जाते हैं तो उसे परपरागण कहते हैं। तो ये हमारा क्या है, एक पौधा है, ये हमारा क्या है, दूसरा पौधा है, ठीक ना। तो ये दोनों की जातियाँ क्या है, एक हैं, ठीक ना। इसका परागकण अगर क्या कहते हैं, इसकी वर्तिकाग्र तक अगर पहुंच जाता है, ठीक ना, या इसका परागकण इसके वर्तिकाग्र तक पहुंच जाता है किसी कारक द्वारा, तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, परपरागण कहते हैं, ठीक ना। तो परपरागण में हमेशा कोई ना कोई एक कारक होता है। इस प्रकार के परागण में दो भिन्न पादपों के नर एवं मादा युग्मकों में संलयन होता है, ठीक। तो इसमें जो पौधा होता है वो क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक ना। तो जो इसमें जो परागकण जो नर युग्मक आता है, ठीक ना, वो दू, किसी दूसरे पौधे से आता है। जैसे कि एक पौधा हो गया, ये हमारा दूसरा पौधा हो गया, ठीक ना। तो इसका परागकण अगर इस पर जाता है तब क्या होता है, युग्मकों का संलयन होता है, ठीक ना। तो इसमें हमेशा दो भिन्न ही पादप होंगे। परिणाम स्वरूप इससे उत्पन्न पौधों में अधिक भिन्नताएं होने की संभावना अधिक रहती है। इसका परिणाम यह होता है कि जो संतति पौधे होते हैं वो जनक पौधे से एकदम भिन्न होते हैं। और ये हमारा क्या है, सूरजमुखी का पौधा है, जिसमें क्या कहते हैं, परपरागण होता है, ठीक ना। तो सूरजमुखी पौधे में कौन सा परागण होता है, परपरागण होता है। अब हम पढ़ेंगे परपरागण में परागकणों का स्थानांतरण विभिन्न विधियों द्वारा होता है, जो कि निम्न है। पहला क्या है, जैविक।
तो जैविक में कौन कौन सी चीज़ें हैं? कीट है, पक्षी है, चमगादड़ द्वारा, ठीक ना। तो जो जैविक कारक होते हैं पर परागण के वो कौन कौन से होते हैं? कीट होता है, पक्षी होता है और चमगादड़ द्वारा होता है पर परागण। पहला है हमारा कीट द्वारा पर परागण। मधुमक्खी, तितली, पतंगा इत्यादि कीट परागण में सहायक होते हैं। ऐसा अनुमान है कि लगभग अस्सी प्रतिशत के परागण मधुमक्खियों द्वारा होता है। तो जो मधुमक्खियां होती हैं वो अस्सी प्रतिशत का परागण करती हैं। दूसरा हमारा पक्षी परागण। जब परागण पक्षियों द्वारा हो तो उसे पक्षी परागण कहते हैं। यह परागण सगपोरा तथा गुंजन पक्षी द्वारा संपन्न होता है। जो हमारा पक्षी परागण होता है वो सगपोरा तथा गुंजन पक्षी द्वारा पूर्ण होता है। पक्षी परागित पुष्पों को चमकदार गंधयुक्त होना चाहिए। जो पक्षियों द्वारा पराग कर परागित होता है उन पुष्पों को कैसा होना चाहिए? चमकदार होना चाहिए और गंधयुक्त होना चाहिए, मतलब उसमें एक खुशबू होनी चाहिए। तीसरा है हमारा चमगादड़ परागण। कुछ पौधों में पुष्प रात में खिलते हैं तो कुछ ऐसे भी पौधे होते हैं जिनके पुष्प हमारे रात में खिलते हैं। चमगादड़ निशाचर होने के कारण इस पौधे के परागण में सहायक होते हैं। चमगादड़ है वो क्या होता है? रात को जगता रहता है। इसी कारण क्या कहते हैं, जो इन पौधे का जो परागण होता है वो क्या होता है? रात को होता है, क्योंकि इनके पुष्प क्या होते हैं? रात को खिलते हैं। जैसे कि उदाहरण तौर पे कदम, जो कदम का पुष्प होता है वो कब खिलता है? रात को खिलता है। अब हम पढ़ेंगे दूसरा कारक जो कि है अजैविक कारक। अजैविक में मतलब जिसमें जान ना हो, ठीक ना, जैसे कि वायु और जल, ठीक ना। तो वायु और जल द्वारा भी क्या होता है? पर परागण होता है। पहला है हमारा वायु परागण। जब परागकणों का स्थानांतरण वायु द्वारा हो तो इसे वायु परागण कहते हैं। मतलब जब परागकणों का स्थानांतरण हवा द्वारा हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? वायु परागण कहेंगे, ठीक ना। ऐसे परागकण छोटे, हल्के, चिकने व शुष्क होते हैं। तो जो परागकण होते हैं, अगर जो परागकण क्या कहते हैं वायु द्वारा परागित हो रहे हैं, ठीक ना, वो कैसे होने चाहिए? छोटे होने चाहिए, हल्के होने चाहिए, चिकने होने चाहिए व शुष्क होने चाहिए, ताकि वह आसानी से हवा में उड़ के उनका स्थानांतरण हो सके। इन परागकणों का उत्पादन अधिक संख्या में होता है और जो ये परागकण बनते हैं वायु द्वारा जो परागित होते हैं उनकी संख्या में भी क्या होती है? बहुत अधिकता होती है, मतलब ये बहुत ज़्यादा संख्या में होता है। दूसरा है हमारा जल परागण। जल परागण हमारा दो प्रकार से होता है। पहला है अधोजल परागण। जब परागण जल के भीतर हो तो उसे अधोजल परागण कहते हैं। मतलब कि जब परागण की प्रक्रिया जल के अंदर हो, मतलब जब पानी के अंदर हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? अधोजल परागण कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर समुद्री घासें, जो आप ये चित्र देख सकते हैं, ये क्या है? जूस्टेरा का चित्र है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? समुद्री घासें कहते हैं। दूसरा है अधिजल परागण। जब पुष्प जल की सतह पर परागित होते हैं तब उन्हें अधिजल परागण कहते हैं। जब परागण की प्रक्रिया जल की सतह पे हो तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? अधिजल परागण कहेंगे। उदाहरण के तौर पे हमारा क्या है? वैलिसनेरिया। तो जो ये पौधा आप देख रहे हैं, ठीक ना, ये क्या हमारा वैलिसनेरिया का है। इसमें नर पौधा अलग होता है और मादा पौधा अलग होता है।
अब हम पढ़ेंगे पर परागण के कुछ विशिष्ट उदाहरण। पहला है हमारा समुद्री घासों में पर परागण। समुद्री घासों में मादा पुष्प जल की सतह के नीचे पानी में डूबा रहता है और परागकणों को जल के अंदर मुक्त किया जाता है। तो जो समुद्री घासें होती हैं, जो उनका पौधा होता है, ठीक ना, उसका जो मादा पुष्प होता है वो जल के नीचे होता है, ठीक ना, जल के नीची सतह में हमेशा क्या होता है, डूबा रहता है, ठीक ना। तो जो परागकण होते हैं वो क्या होते हैं, जल के अंदर मुक्त किए जाते हैं, मतलब जल के अंदर नीचे छोड़े जाते हैं। इस प्रकार के अनेक प्रजातियों में लंबे फीते जैसे डंठल होते हैं तथा जल के अंदर निष्क्रिय रहते हैं। तो इस प्रकार की प्रजातियों में क्या होते हैं, लंबे फीते जैसे डंठल होते हैं और जो जल के अंदर कैसे रहते हैं, निष्क्रिय रूप से प्रेजेंट रहते हैं। कुछ बहते हुए पर आकर वर्तिका तक पहुंचकर परागण करते हैं। जो कुछ बहते हुए पर, यहाँ पे पर नहीं, यहाँ पे परागकण है, ठीक ना। तो कुछ बहते हुए जो परागकण होते हैं वर्तिकाग्र तक क्या कहते हैं, पहुंचकर परागण क्रिया को संपन्न करते हैं, ठीक ना। और जो ये आप परागकण देख रहे हैं ये समुद्री घास का है, ठीक ना। तो ये क्या है, समुद्री घास का ये परागकण है, जो कि आप देख सकते हैं ये कैसा है, लंबा फीता जैसा इसमें आपको दिख रहा होगा डंठल है, ठीक ना। और ये हमारा समुद्री घास है जिसके अंदर क्या है, ये परागकण भरे हुए हैं। दूसरा है हमारा वैलिसिनेरिया में जल परागण। यह एक प्रकार का जलीय परागण है जिसमें मादा पुष्प लंबी डंठल द्वारा जल की सतह पर आते हैं और नर पुष्प या परागकण पानी की सतह पर अवमुक्त होकर आते हैं, ठीक ना। कहने का मतलब ये हमारा क्या है, मादा पौधा है, ठीक ना, और हमारा ये क्या है, नर पौधा है, ठीक ना। तो जो मादा पौधा होता है इसमें एक लंबी डंठल की संरचना आप देख रहे होंगे, ये देखिए लंबी डंठल रूपी जो संरचना है ये कहाँ पे आ गई, पानी की सतह पे आ गई, ठीक ना। और जो परागकण होते हैं ये नीचे से जब अवमुक्त होते हैं तो ये ऊपर की ओर जाते हैं, उसके बाद बहते बहते यहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो ये प्रक्रिया कहाँ पे हो रही है, पानी की सतह पर हो रही है, ठीक ना। इसमें से कुछ एक संयोगात्मक रूप से मादा पुष्प की वर्तिकाग्र तक पहुंच जाते हैं। तो इसमें संयोग रूप से क्या कहें, संयोग मात्र से जो कुछ परागकण हैं ये मादा पुष्प तक पहुंच जाते हैं। तो इसी प्रकार इसमें जो परागण की प्रक्रिया है वो पूर्ण हो जाती है। अधिकांश पौधे जैसे वाटर हयासिंथ एवं वाटर लिली पानी की सतह पर पैदा होता है और इनका परागण कीटों एवं वायु द्वारा होता है, जैसा कि अधिकतर स्थलीय पादपों में होता है। तो जो आप ये पौधा देख रहे हैं ये क्या है, वाटर हयासिंथ है, ठीक ना। और ये दूसरा क्या है हमारा, वाटर लिली है, ठीक ना। ये हमारा क्या है, वाटर हयासिंथ है और ये हमारा क्या है, वाटर लिली है, ठीक ना। तो ये जो दोनों पौधे का जो परागण होता है वो कीटों द्वारा होता है या फिर वायु द्वारा होता है। जैसा कि भले ये पौधे पानी में रहते हैं लेकिन जो इनका परागण होता है वो कीटों और वायु द्वारा होता है, जैसा कि अधिकतर जो पौधे ज़मीन पर रहते हैं ना उनकी तरीके का होता है, ठीक ना। तो ये हमारा क्या होता है, वाटर हयासिंथ। अगर वाटर लिली में अगर आपसे पूछा जाए कि परागण किसके द्वारा होता है तो आप पानी पे टिक नहीं लगाएंगे, इनका परागण जल द्वारा नहीं हो सकता, ठीक ना। तो आप टिक किस पे लगाएंगे, कीटों एवं वायु द्वारा होता है।
कुछ पुष्प प्रजातियों में यह पुरस्कार अंडा देने की सुरक्षित जगह के रूप में होता है। एक उदाहरण एमार्फोफैलस का लंबोत्तर पुष्प पुष्प स्वतः लगभग छः फुट का ऊंचा होता है। जो आप ये पौधा देख रहे हैं, ठीक ना, इसका नाम क्या है, अमार्फोफैलस, ठीक ना। ये छः फुट का ऊंचा लंबा पौधा होता है, ठीक ना। जो ये पुष्प है ना, इसके अंदर क्या कहते हैं, जो कुछ प्रजातियां होती हैं, ठीक ना, या फिर कुछ जो जीव होते हैं या फिर कुछ कीट होते हैं, यहाँ पे क्या कहते हैं, अपना अंडा देते हैं, ठीक ना। तो इसका पुष्प क्या होता है, अंडे देने के लिए एक सुरक्षित जगह होती है। ठीक ऐसा ही एक सहसंबंध शलभ की एक प्रजाति और यूका पादप के बीच होता है, जहां दोनों ही प्रजातियां शलभ एवं पादप बिना एक दूसरे के अपना जीवन चक्र नहीं पूर्ण कर सकते हैं। चित्र देख रहे हैं, ये यूका पादप का पुष्प है और यहाँ पे जो आप सफ़ेद सफ़ेद ये छोटे छोटे दिख रहे हैं, ठीक ना, ये क्या हमारा शलभ है, ठीक ना। तो ये दोनों ही जो प्रजातियाँ एक दूसरे के बिना अपना जीवन चक्र पूर्ण नहीं कर सकती हैं। इसमें शलभ अपने अंडे पुष्प के अंडाशय के कोष्ठक में देता है। जो शलभ होता है वो क्या करता है, इसके अंडाशय के कोष्ठक में क्या करता है, अपने अंडे को देता है, ठीक ना। जबकि इसके बदले में वह शलभ द्वारा परागित होता है। तो इसके बदले में ये क्या करता है, जो इसका परागकण होता है इसके शरीर से चिपक कर क्या करता है, दूसरे पुष्प पे जब ये जाके बैठता है तो इसका परागकण क्या होता है, परागित होता है। शलभ का लार्वा अंडे से बाहर तब आता है जब बीज विकसित होना प्रारंभ होता है। तो जो लार्वा होता है, जो अंडे के पश्चात जो इस कीट में जो अवस्था आती है उसे क्या हम कहते हैं, लार्वा। तो इसका लार्वा अंडे से बाहर तब आता है जब क्या कहते हैं, उसका बीज विकसित होना प्रारंभ होता है। जब बीज विकसित होना प्रारंभ होता है तब अंडे से बाहर लार्वा आता है। अब हम पढ़ेंगे बाह्य प्रजनन युक्तियाँ। पुष्पी पादपों ने बहुत सारे ऐसे साधन या उपाय विकसित कर लिए हैं जो स्वपरागण को हतोत्साहित एवं पर परागण को प्रोत्साहित करते हैं। तो जो पुष्पी पौधे होते हैं उनके पास ऐसे ढेर सारे साधन हैं या फिर ऐसे ढेर सारे उपाय हैं जिससे उन्होंने क्या कहते हैं, स्वपरागण को रोका है, ठीक ना, और पर परागण को क्या किया है, बढ़ावा दिया है या फिर प्रोत्साहित किया है। अब हम पढ़ेंगे कि जो स्वपरागण को रोकने की कौन कौन सी जो क्रियाएं हैं जो पुष्पी पादप करते हैं, ठीक ना। अब उनमें से जो कि पहला है, कुछ प्रजातियों में पराग अवमुक्ति एवं वर्तिकाग्र गहनता समकालिक नहीं होती है। कहने का मतलब यहाँ पे है जो पराग कोश है और जो वर्तिकाग्र है, ठीक ना, ये एक ही समय पर परिपक्व नहीं होते हैं, यानी इनकी जो परिपक्वता का जो समय है वो एक ही समय पर नहीं है, वो अलग अलग समय होता है। या तो वर्तिकाग्र के तैयार होने से पहले ही पराग अवमुक्त कर दिए जाते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे है वर्तिकाग्र तैयार नहीं रहता है, ठीक ना, लेकिन क्या कहते हैं जो पराग कण होते हैं वो पराग कोश से पहले ही अवमुक्त कर दिए जाते हैं, तब भी क्या कहते हैं निषेचन की प्रक्रिया नहीं हो सकती है, क्योंकि वर्तिकाग्र अभी परिपक्व नहीं हुआ है इस कंडीशन में। या फिर पराग के झड़ने से काफ़ी पहले ही वर्तिकाग्र ग्राह्य बन जाता है। यहाँ पे कहने का मतलब ये है जो पराग के झड़ने से काफ़ी पहले, कहने का मतलब यहाँ पे ये है अभी परागकण क्या हुआ, परिपक्व नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो वर्तिकाग्र है, ठीक ना, वर्तिकाग्र ग्राही बन जाता है। तो जो वर्तिकाग्र होता है ना वो ग्राही बन जाता है, मतलब कि वर्तिकाग्र तो ग्रहण करने लायक होता है, लेकिन परागकण होता है वो अभी क्या कहते हैं परिपक्व नहीं हुआ है, तो ये फिर अभी झड़ता नहीं है। इस प्रकार से स्वपरागण को रोका जा सकता है और जो बहिःप्रजनन युक्तियां होती हैं उनको अपनाया जा सकता है। तो ये बहिःप्रजनन की ये पहली युक्ति है। कुछ प्रजातियों में परागकोश एवं वर्तिकाग्र भिन्न स्थानों पर अवस्थित होते हैं, जिससे उसी पादप में पराग वर्तिकाग्र के संपर्क में नहीं आ पाते हैं। दोनों ही युक्तियां स्वयुग्मन रोकती हैं। भले ये जो पुष्प है वो द्विलिंगी है, लेकिन जो इसका वर्तिकाग्र और जो परागकोश है वो क्या भिन्न स्थान पर, मतलब कि दूर दूर है, मतलब कि ये नीचे और ये ऊपर है। तो इस कारण भी क्या कहते हैं, स्वयुग्मन या फिर स्वपरागण को रोका जा सकता है। अभी तक हम लोगों ने बाह्य प्रजनन की दो युक्तियों के बारे में पढ़ लिया है। अब हम लोग पढ़ेंगे बाह्य प्रजनन की तीसरी युक्ति के बारे में। अंतःप्रजनन रोकने का तीसरा साधन स्वसामंजस्य है। तीसरी बाह्य प्रजनन युक्ति क्या है हमारी? स्वसामंजस्य है। यह एक वंशानुगत पराक्रम तथा स्वपरागण रोकने का उपाय है। वंशानुगत पराक्रम कहने का मतलब है ये जनक से संतति को स्थानांतरित होती है और ये किसको रोकती है? स्वपरागण को रोकती है। उसी पुष्प या उसी पुष्प के अन्य पुष्प से जहाँ बीजांड के निषेचन को पराग अंकुरण या स्त्री केसर में पराग नलिका वृद्धि को रोका जाता है। तो इसमें पुष्प क्या करता है, अपने बीजांड को निषेचित होने से बचाता है। वो कैसे बचाता है? या फिर पराग को अंकुरित नहीं होने देता है या फिर पराग नलिका की वृद्धि को रोक देता है।
जैसा कि आप लोग नीचे ये चित्र देख रहे हैं, इस चित्र के माध्यम से मैं स्वसामंजस्य विधि को समझाऊंगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे तीन स्त्री केसर हैं और तीनों स्त्री केसर में जो एलील है S one S two, S one S two और एस वन एस टू है, ठीक। और जो इस पर परागकण गिरा हुआ है यहाँ पे एस थ्री और एस फोर है। कहने का मतलब कि जो ये परागकण है ये किसी दूसरे पादप से आया है, ना कि उसी पादप से आया हुआ है। तो आप देखेंगे कि ये इस पर अंकुरित हो रहा है, लेकिन आप लोग जो दूसरा चित्र देखेंगे इस पर एस थ्री नाम का तो अंकुरित हो रहा है, जो एस वन नाम का परागकण है वो अंकुरित नहीं हो रहा है। क्यों नहीं अंकुरित हो रहा है? क्योंकि इस पौधे को पता चल जा रहा है कि क्या कहते हैं, जो ये परागकण आया हुआ है ये उसी पादप से आया हुआ है या फिर उसी पुष्प से आया हुआ है। और जो आप लोग तीसरा चित्र देख रहे हैं इसमें एस टू और एस वन नाम का परागकण दोनों ही अंकुरित नहीं हुआ है, क्योंकि इस पर भी जो एलील है वो क्या है, एस वन एस टू है, ठीक। तो इस कारण क्या कहते हैं, इस पौधे को पता चल जाता है जो ये परागकण है ये उसी पादप का है या फिर उसी पादप के किसी और पुष्प का है। तो इस कारण इस पे दोनों ही परागकण अंकुरित नहीं हुए हैं। और जो ये विधि है वो क्या कहलाती है, स्वसामंजस्य कहलाती है। और ये कैसी विधि होती है, वंशानुगत पराक्रम होता है। तो ये पराक्रम कैसा होता है, वंशानुगत पराक्रम होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे चौथी बाह्य प्रजनन युक्ति जो कि स्वपरागण को रोकेगी। स्वपरागण को रोकने के लिए एक अन्य साधन है एक लिंगी पुष्पों का उत्पादन। अगर हम लोग एक लिंगी पुष्प का उत्पादन करेंगे तो वह स्वपरागण को रोकेगी। अगर एक ही पौधे पर नर एवं मादा दोनों ही पुष्प उपलब्ध हों, जैसे एरंड और मक्का, उभयलिंगाश्रयी, कहने का मतलब कि जो उभयलिंगाश्रयी पुष्प होते हैं उनमें नर और मादा भाग एक ही पुष्प पर पाए जाते हैं। यह स्वपरागण को रोकता है, न कि सजातीय पुष्पी परागण को। तो जो उभयलिंगाश्रयी पुष्प होते हैं वो स्वपरागण को तो रोक सकते हैं, लेकिन सजातीय पुष्पी परागण को नहीं रोक पाते हैं।
अन्य बहुत सारी प्रजातियों जैसे पपीता में नर एवं मादा पुष्प भिन्न पादपों पर पाए जाते हैं। तो पपीता के पौधे में जो नर और जो मादा पुष्प होता है वो अलग अलग पौधों पर पाया जाता है। अर्थात कहने का मतलब यहाँ पे ये है, प्रत्येक पादप या तो मादा या नर है। ब्रैकेट में लिखा हुआ है यहाँ पे एक लिंगाश्रयी, कहने का मतलब कि एक पौधे पे क्या कहते हैं नर पुष्प ही पाया जाएगा और दूसरे पौधे पे क्या कहते हैं मादा पुष्प पाया जाएगा, मतलब कि दोनों पुष्प एक ही पौधे पे नहीं पाया जाता इसमें। यह परिस्थिति स्वपरागण तथा सजातीय पुष्पी परागण दोनों को अवरोधित करती है। तो जो यह स्थिति होती है स्वपरागण को तो रोकती ही रोकती है, सजातीय पुष्पी परागण को भी रोकती है। अब हम पढ़ेंगे परागकण जयांग अभिक्रिया। अब हम देखेंगे जो परागकण होता है और उसके जो जयांग में जो अभिक्रिया होती है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। बहुत से पादपों के परागकण एक ही पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं, ठीक ना। तो जो परागकण होता है वो एक ही पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरता है, जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं। या सभी अंकुरित नहीं होते हैं, जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं सभी परागकण अंकुरित नहीं हुए हैं। इनमें से केवल समान प्रजाति के संगत परागकण ही अंकुरित होने के योग्य होते हैं। अगर ये परागकण क्या कहते हैं इसी जाति का है, इसी जाति के पुष्प का है, तभी क्या कहते हैं इस पे क्या कहते हैं अंकुरित होगा, वरना अंकुरित नहीं होगा। परागकण एवं वर्तिकाग्र पर उपस्थित प्रोटीनों में होने वाली संगतता असंगतता प्रक्रिया पर ही परागकणों का अंकुरण निर्भर होता है, ठीक ना। अगर इसकी संगति के परागकण होंगे तब अंकुरित होंगे, अगर इसकी संगति के नहीं होंगे तो परागकण अंकुरित नहीं होंगे, ठीक ना। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं संगतता तथा असंगतता प्रतिक्रिया कहते हैं। अगर यह प्रतिक्रिया अनुकूल हो तो परागकण वर्तिकाग्र से जल एवं पोषक तत्व को ग्रहण करते हैं। अगर यह प्रतिक्रिया जो होती है अगर इनके अनुकूल होती है तो जो परागकण होते हैं वो जल और पोषक तत्व को कहाँ से ग्रहण करते हैं, वर्तिकाग्र से ग्रहण करते हैं, ताकि ये पराग नलिका का निर्माण कर सकें, जिससे परागकण पराग नली का निर्माण करते हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो परागकण होते हैं पराग नली का इसी से निर्माण करते हैं। ये आप जो चित्र में देख सकते हैं ये लंबी सी जो नली रूपी संरचना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं पराग नली कहते हैं। जब तक पराग नली बीजांड तक नहीं पहुंच जाती तब तक पराग नली एवं जयांग में अभिक्रिया निरंतर चलती रहती है। तो जब ये क्या कहते हैं जो ये पराग नली है जब तक ये यहाँ के आके जब तक बीजांड तक ये नहीं पहुंच जाती तब तक ये जो अभिक्रिया होती है संगतता तथा असंगतता वाली प्रक्रिया ये चलती रहती है। तत्पश्चात तंतु में समुच्चय के माध्यम से सहायक कोशिका में प्रवेश करती है। तत्पश्चात क्या होता है, जो पराग नलिका हमारी होती है तंतु में समुच्चय के माध्यम से कहाँ प्रवेश करती है, सहायक कोशिकाओं में प्रवेश करती है। और सहायक कोशिका के बीजाणुद्वारी शीर्ष पर उपस्थित तंतु में समुच्चय उपस्थित पराग नलिका के प्रवेश को दिशा निर्देशित करती है। जो हमारा तंतु रूपी समुच्चय होता है वो पराग नलिका को क्या करता है, सहायक कोशिका में प्रवेश करने हेतु दिशा निर्देश देता है। अब हम लोग कृत्रिम संकरण के बारे में पढ़ेंगे।
या भिन्न वंश परंपरा के दो अथवा अधिक प्रकार के पौधे की उनके सर्वश्रेष्ठ लक्षणों को साथ लाने के लिए एवं नई प्रजाति को उत्पन्न करने के लिए की गई चयनित क्रॉसिंग होती है। कहने का मतलब जो कृत्रिम संकरण होता है उनमें हम लोग पौधे के दो सर्वश्रेष्ठ लक्षणों को आपस में साथ लाते हैं, जिसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, क्रॉसिंग करना पड़ता है या फिर संकरण करना पड़ता है। जो पादप प्रजनन द्वारा कृत्रिम ढंगों से की जाती है, तो यह हम लोग किस द्वारा करते हैं, कृत्रिम ढंगों से प्रजनन को करते हैं पादपों में। कृत्रिम संकरण द्वारा फसलों की उन्नत किस्मों का उत्पन्न किया जाता है। तो जो कृत्रिम संकरण होता है उसमें क्या करते हैं हम लोग, जो फसलों की सबसे उन्नत किस्म होती है उसका क्या करते हैं, उत्पादन करते हैं, या फिर उस फसलों को या फिर उस किस्म को हम लोग बनाते हैं। इस तकनीक में यह ध्यान रखा जाता है कि केवल इच्छित पादप के परागकण ही उपयोग किए जाएं और इच्छित वर्तिकाग्र को अनैच्छिक परागकणों से सुरक्षित रखा जाए। कहने का मतलब ये है कि हम लोग क्या कहते हैं, उसी परागकण का छिड़काव करेंगे उसी वर्तिकाग्र पे जो हम लोगों ने चयन किया है। कोई उस पर और परागकण आके उस पर गिर जाए या फिर उसे क्या कहते हैं निषेचित कर दे, ठीक ना, या फिर उस पर अंकुरित हो जाए, तो इसी को बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कृत्रिम संकरण को अपनाते हैं। ऐसा पराक्रम करने हेतु दो पराक्रम आवश्यक होते हैं, पहला है विपुंसन और दूसरा क्या है, थैलीकरण। और कृत्रिम संकरण को करने हेतु हमारे पास दो विधियां हैं, पहला क्या है हमारा विपुंसन है और दूसरा क्या है हमारा थैलीकरण। इनको आगे चल के हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। पहली विधि है विपुंसन, जिसे इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, इमेस्कुलेशन। विपुंसन या बाध्यकरण में पौधे के द्विलिंगी पुष्प के पराग कोषों को उनकी कलिका स्थिति में ही चिमटी से निकाल दिया जाता है एवं इस पुष्प का मादा जनक के रूप में चयन किया जाता है। कहने का मतलब अगर ये पुष्प है, ठीक ना, इसमें हम लोग क्या करेंगे, चिमटी से जो नर भाग होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, निकाल देंगे, ठीक ना। तो इस प्रकार के इस पुष्प का चयन हम कैसे करेंगे, अगर इसमें नर भाग जब रहेगा ही नहीं तो इसको हम लोग किसके रूप में चयन करेंगे, मादा पुष्प या फिर मादा जनक के रूप में इसका हम लोग चयन करेंगे।
अब हम लोग पढ़ेंगे कृत्रिम संकरण की दूसरी विधि, जिसे हम लोग कहते हैं थैलीकरण, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं बैगिंग। इस प्रक्रिया में बाध्यकृत एवं अबाध्यकृत दोनों प्रकार के पुष्पों को पॉलीथीन आदि के थैलों से अनैच्छिक परागकणों द्वारा पुष्प के वर्तिकाग्र का संदूषण रोकने हेतु ढक दिया जाता है। थैलीकरण में क्या होता है, जो पुष्प क्या कहते हैं बाध्यकृत है, मतलब जिसमें से हम लोगों ने नर भाग हटा दिया हो, ठीक ना। अबाध्यकृत मतलब कि जिसमें से हम लोगों ने नर भाग ना हटाया, ठीक ना। दोनों प्रकार के पुष्पों को हम लोग पॉलीथीन से क्या करते हैं, ढक देते हैं ताकि उस पर अनैच्छिक परागकण ना आए, ठीक ना। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, थैलीकरण कहते हैं।
जब इच्छित पुष्प के बाध्यकृत वर्तिकाग्र परिपक्व होते हैं तब उन पर दूसरे इच्छित पुष्प के परागकणों को छिड़क दिया जाता है और पुष्पों को पुनः आवृत कर दिया जाता है। कहने का मतलब जो बाध्यकृत वर्तिकाग्र है, बाध्यकृत वर्तिकाग्र कहने का मतलब ये है जिसमें से हम लोगों ने नर भाग हटा दिया था, जब वैसे वर्तिकाग्र परिपक्व हो जाते हैं, कहने का मतलब जब वो बड़े हो जाते हैं, ठीक ना, उसमें हम लोग क्या करते हैं, दूसरे इच्छित पुष्प, मतलब कि जो क्या कहते हैं हम चाहते हैं जिस पुष्प का परागकण उस पर जाके गिरे, ठीक ना, तो उसको हम लोग ला के उस पर क्या कर देते हैं, छिड़क देते हैं और पुष्पों को पुनः आवृत कर देते हैं और पुष्पों को क्या करते हैं, वापस से क्या कर देते हैं, ढक देते हैं, ठीक ना। पुष्पों को पुनः आवृत करना मतलब होता है पुष्पों को पुनः ढक देना। जब तक इन पर फल का निर्माण शुरू नहीं होता तब तक इन पुष्पों को थैलियों में ही रखा जाता है। जब तक इसमें क्या कहते हैं फल ना बन जाए तब तक इन पुष्पों को हम लोग किसमें रखते हैं, थैलियों में ही रखते हैं। एक लिंगी पुष्पों में बाध्यकरण की आवश्यकता नहीं होती, परंतु फिर भी सदूषण रहित रखने के लिए थैलीकरण किया जाता है। एक लिंगी पुष्प में बाध्यकरण की क्रिया की जरूरत इसलिए नहीं होती क्योंकि जो पुष्प होता है वो एक लिंगिक होता है, एक लिंगी होता है। कहने का मतलब कि अगर नर भाग एक पौधे पे होगा तो मादा भाग दूसरे पौधे पे होगा, ठीक ना। तो नर भाग और मादा भाग जब एक साथ नहीं रहेंगे तब उसमें क्या कहते हैं हमको बाध्यकरण की प्रक्रिया नहीं करनी पड़ेगी। कहने का मतलब उसमें से चिमटी से हमें नर भाग को नहीं निकालना पड़ेगा। थैलीकरण को बैगिंग या बोरा वस्त्रण भी कहते हैं। तो थैलीकरण को हम लोग क्या कहते हैं, बैगिंग कहते हैं या फिर बोरा वस्त्रण भी कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे दोहरा निषेचन, जिसे हम लोग द्विनिषेचन भी कहते हैं। पराग नलिका में उपस्थित दोनों नर केंद्रक नर युग्मक की तरह कार्य करते हैं। जैसा कि आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं, ये हमारा क्या है, परागकण, और जो ये नलिका इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पराग नलिका कहते हैं। इसके अंदर आप लोग देखेंगे दो छोटे छोटे केंद्रक हैं, ठीक ना। अब ये नर युग्मक की तरह कार्य करने लगते हैं और भ्रूण कोश में पहुंचने के बाद इनमें से एक नर युग्मक वास्तविक माता युग्मक अर्थात अंड कोशिका के अंदर प्रवेश कर उसके केंद्रक के साथ संगलित हो जाता है। इनमें से क्या कहते हैं, जैसा कि इस चित्र को थोड़ा सा जूम करके देखा जाए तो जो एक नर युग्मक है वो किससे जाके संगलित होता है, अंड कोशिका से संगलित होता है। यह क्रिया वास्तविक युग्मक संलयन है और इसी संगलन होने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, युग्मक संलयन, मतलब कि नर युग्मक जाके अंड कोशिका से मिल गया। इस प्रकार की क्रिया को निषेचन कहते हैं। और इसी प्रकार की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, निषेचन, यानी कि जो नर युग्मक है वो जाके मादा युग्मक को निषेचित कर दिया या फिर मादा युग्मक के साथ संलयन किया, उसके बाद उसे क्या किया, निषेचित कर दिया। तो इस प्रकार की क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, निषेचन कहते हैं। दूसरा नर युग्मक दो ध्रुवीय केंद्रक द्वारा बने द्वितीयक केंद्रक की ओर पहुंचकर उसे निषेचित करता है और जो दूसरा नर युग्मक होता है वो जाके जो बीच में जो ध्रुवीय कोशिकाएं होती हैं उन्हें निषेचित करता है। यह क्रिया त्रिसंलयन कहलाती है और इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, त्रिसंलयन, क्योंकि इसमें तीन केंद्रक मिल जाते हैं, एक नर युग्मक और दो ध्रुवीय केंद्रक, ठीक ना। तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, त्रिसंलयन कहते हैं। और जो यहाँ पे जो संरचना बनती है, ठीक ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, त्रिगुणित संरचना कहते हैं।
इस समय भ्रूण कोश के अंदर निषेचित अंड कोशिका तथा द्विसंयोजित कोशिका के अतिरिक्त सभी केंद्रक अथवा कोशिकाएं धीरे धीरे लुप्त हो जाती हैं, ठीक ना। तो इस समय जो भ्रूण कोश के अंदर क्या होता है, जो अंड कोशिका होती है और क्या कहते हैं द्विसंयोजित कोशिका के अतिरिक्त, ठीक ना, इसके अलावा क्या कहते हैं जो सारी कोशिकाएं होती हैं वो धीरे धीरे क्या हो जाती हैं, लुप्त हो जाती है। मतलब कि ये अंड कोशिका और जो ये कोशिका है, ठीक ना, इनको छोड़ के जो बाकी और चीज़ें होती हैं बीजांड के अंदर वो सब क्या हो जाती हैं, विलुप्त हो जाती है, मतलब कि वो नहीं दिखाई देती। अतः यह क्रिया द्विनिषेचन कहलाती है और इसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, द्विनिषेचन कहते हैं, क्योंकि एक नरयुग्मक अंड कोशिका को निषेचित करता है और जो दूसरा नरयुग्मक है वो ध्रुवीय कोशिकाओं को निषेचित करता है। तो इसी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, द्विनिषेचन कहते हैं। त्रिसंलयन के बाद केंद्रीय कोशिका प्राथमिक भ्रूण कोशिका बन जाती है। तो जब त्रिसंलयन होता है यहाँ पे यहाँ पे तीन कोशिकाएं आप देख सकते हैं, ठीक ना, जिसे हम लोग कहते हैं त्रियन, ठीक ना। तो ये आगे चल के किसका निर्माण करती है, प्राथमिक भ्रूण कोशिका बन जाती है। मतलब कि आगे चल के किसका निर्माण करेगी, प्राथमिक भ्रूण कोशिका का निर्माण करेगी तथा भ्रूण पोष के रूप में विकसित होने लगती है। इसके बाद ये किसके रूप में विकसित होने लगती है, भ्रूण पोष। भ्रूण पोष क्या करता है, भ्रूण को पोषण प्रदान करता है। जबकि युग्मनज एक भ्रूण के रूप में विकसित होता है। जो ये नीचे वाली संरचना देख रहे हैं जिसे हम जाइगोट कहते हैं या फिर युग्मनज बोलते हैं, ये आगे चल के किसका निर्माण करेगा, एक भ्रूण के रूप में ये विकसित हो जाएगा, ठीक ना। और जो ये कोशिका होती है वो कैसी होती है, द्विगुणित होती है, और जो ये कोशिका होती है वो कैसी होती है, हमारी त्रिगुणित होती है, इसीलिए यहाँ पे थ्री एन लिखा हुआ है। अब हम लोग पढ़ेंगे भ्रूणपोष। भ्रूणपोष का निर्माण कब हुआ था, जब प्राथमिक भ्रूण कोशिका क्या कहते हैं आगे चल के क्या बनाई थी हमारा भ्रूणपोष। भ्रूणपोष का काम क्या है, पोषण प्रदान करना। भ्रूणपोष एक पोषक ऊतक है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो भ्रूणपोष है वो क्या है, एक पोषक ऊतक है जिसका निर्माण पुष्पी पौधों में निषेचन के पश्चात होता है। तो इसका निर्माण कब होता है, पुष्पी पौधों में निषेचन के बाद, या भ्रूण के विकास व बीज अंकुरण के समय उपयोग में आता है। या किसके उपयोग में आता है, भ्रूण के विकास और बीज के अंकुरण के समय उपयोग में आता है। विकास के आधार पर भ्रूणपोष के दो प्रकार होते हैं, पहला है हमारा केंद्रीय भ्रूणपोष और दूसरा है कोशिकीय भ्रूणपोष। एक और प्रकार होता है, लेकिन एन सी ई आर टी में सिर्फ आपको सिर्फ यही दो प्रकार बताया गया है जो कि आपको पढ़ना है। पहला क्या है, केंद्रीय भ्रूणपोष और दूसरा क्या है हमारा कोशिकीय भ्रूणपोष। आइए चलिए इनके बारे में एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे। पहला हमारा केंद्रीय भ्रूणपोष। इस प्रकार के भ्रूणपोष में प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक अर्धसूत्री विभाजन अथवा मुक्त केंद्रीय विभाजन द्वारा अनेक स्वतंत्र केंद्रकों में विभाजित हो जाते हैं। ये हमारा क्या है, प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक है, ठीक ना। इसमें क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, मतलब कि एक से दो केंद्रक बन रहे हैं, ठीक ना, अथवा मुक्त केंद्रीय विभाजन। कहने का मतलब इसमें मुक्त रूप से ढेर सारे केंद्रकों का निर्माण हो रहा है, जैसे कि एक से दो हुआ, दो से ढेर सारे हुए, दो से चार आठ, मतलब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे ढेर सारा, ठीक ना, उसके बाद देखेंगे यहाँ पे और ढेर सारा, ठीक ना। जो इनमें विभाजन होता है वो कौन सा विभाजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है या केंद्रक सूत्री विभाजन होता है, ठीक ना, जिसके कारण क्या कहते हैं अनेक के स्वतंत्र केंद्रक बन जाते हैं, ठीक ना, मतलब कि ढेर सारे केंद्रक बनते हैं और क्या होते हैं, स्वतंत्र रहते हैं, मतलब कि एक दूसरे से क्या रहते हैं, स्वतंत्र रहते हैं, ठीक ना।
इसलिए यह आप केंद्रीय भ्रूणपोष कहलाता है, इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, केंद्रीय भ्रूणपोष कहते हैं। नारियल में दूध की तरह जलयुक्त भ्रूणपोष होता है। नारियल के पानी कैसा होता है, जलयुक्त भ्रूणपोष होता है। और ये किसका प्रकार है, केंद्रीय भ्रूणपोष का एक प्रकार है। यह समान प्रकार का भ्रूणपोष है जो एक बीजपत्री में पाया जाता है, जैसे मक्का, चावल, गेहूं। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जो केंद्रीय भ्रूणपोष है हमारा वो एक बीजपत्री वाले बीजों में पाया जाएगा, जैसे कि क्या होते हैं, मक्का, चावल, गेहूं, ठीक ना। तो इन बीजों को बीज से आप लोग अलग नहीं कर सकते हैं, ठीक ना। तो इसलिए इनको हम लोग क्या कहते हैं, एक बीजपत्री बीज कहते हैं। मतलब कि इसमें बीज का सिर्फ एक ही पत्र होता है या फिर एक ही पत्र दिखाई देता है। अब हम लोग पढ़ेंगे कोशिकीय भ्रूणपोष। ये दूसरा प्रकार है भ्रूणपोष का। इसमें भ्रूणपोष केंद्रक विभाजन के पश्चात कोशिका भित्ति का निर्माण हो जाता है, अतः यह आरंभ से अंत तक कोशिकीय होते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे जो ये केंद्रक है, जो भ्रूणपोष का जो ये केंद्रक है, ठीक ना, ये क्या हो रहा है, अर्धसूत्री विभाजन कर रहा है। अर्धसूत्री विभाजन होते ही इसमें आप देखेंगे कि एक लाइन खिंच गई, मतलब कि इसमें केंद्रक का विभाजन तो हो रहा है, साथ साथ में इसमें कोशिका का विभाजन हो जा रहा है। मतलब कि ये कोशिका क्या कहते हैं, दो भागों में बटी हुई आपको साफ दिखाई देती है, लेकिन आपको यहाँ पे क्या कहते हैं, कोई भी कोशिका का बंटवारा नहीं दिखाई देता है। यहाँ पे आप लोगों को कोशिका का बंटवारा दिखाई देता है। तो ये आगे जितने भी केंद्रक इसमें बनते जाएंगे उतनी इसमें कोशिका भित्ति भी बनती चली जाएगी। जैसे कि एक केंद्रक अलग कोशिका भित्ति में, दूसरा केंद्रक अलग कोशिका भित्ति में। तो यही यहाँ पे कहने का मतलब ये है, केंद्रक के विभाजन के पश्चात यहाँ पे कोशिका भित्ति का भी निर्माण हो जाता है। इस प्रकार के निर्मित भ्रूणपोष आरंभ से ही ठोस होते हैं। तो इस प्रकार से जो भ्रूणपोष निर्मित होते हैं वो आरंभ से ही क्या होते हैं, ठोस होते हैं, मजबूत होते हैं। नारियल में जो सफ़ेद गूदा होता है वह कोशिकीय भ्रूणपोष का बना होता है। तो जो नारियल में क्या कहते हैं, जो सफ़ेद वाला पार्ट होता है वो किसका बना होता है, कोशिकीय भ्रूणपोष का बना होता है। और जो उसका पानी होता है वो किसका बना होता है, केंद्रीय भ्रूणपोष का बना होता है। कोशिकीय भ्रूणपोष प्रायः द्विबीजपत्री में पाया जाता है, जैसे चना। जो चना होता है हमारा कैसा होता है, द्विबीजपत्री होता है, क्योंकि इस पे चने के बीज में दो बीजपत्र आपको आसानी से दिखाई देते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे भ्रूण। भ्रूण भ्रूण कोश या पुटी के बीजाणुद्वारी सिरे पर विकसित होता है। तो जो भ्रूण कोश होता है वो कहाँ पे विकसित होता है, बीजाणुद्वारी सिरे पर विकसित होता है, जहाँ पर युग्मनज स्थित होता है वहीं पर क्या स्थित होता है, युग्मनज। अधिकतर युग्मनज तब विभाजित होते हैं जब निश्चित सीमा तक भ्रूणपोष विकसित हो जाता है। तो जो युग्मनज होता है वो आगे तब विभाजन करता है जब उसका क्या कहते हैं, भ्रूणपोष कुछ हद तक विकसित हो जाए, मतलब कुछ हद तक बड़ा हो जाए। या एक प्रकार का अनुकूलन है ताकि विकासशील भ्रूण को सुनिश्चित पोषण प्राप्त हो सके। तो ये क्या है, एक प्रकार का अनुकूलन है जिससे जो हमारा विकासशील भ्रूण है, ठीक ना, वो सुनिश्चित पोषण प्राप्त कर सके। यद्यपि बीच में व्यापक भिन्नता होती है, ठीक ना, अगर बीच में कुछ व्यापक भिन्नताएं होती हैं तब भी क्या कहते हैं, ये सुनिश्चित करेगा कि क्या कहते हैं उसको पोषण प्रदान होता रहे।
भ्रूण विकास की प्रारंभिक अवस्था एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री दोनों में ही समान होती है। कहने का मतलब ये है जब एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री बनते हैं तो जो उनका विकास होता है वो क्या होता है, प्रारंभिक जो चरण होते हैं वो दोनों में क्या होते हैं, एकदम एक दूसरे के बिल्कुल समान होते हैं। विकास के आधार पर भ्रूणपोष के प्रकार, तो विकास के आधार पर भ्रूणपोष के दो प्रकार होते हैं। पहला है हमारा द्विबीजपत्री भ्रूण और दूसरा क्या है हमारा एक बीजपत्री भ्रूण।
अब हम लोग पढ़ेंगे द्विबीजपत्री भ्रूण के बारे में। एक प्रारूपी द्विबीजपत्री भ्रूण में एक भ्रूणीय अक्ष तथा दो बीजपत्र समाहित होते हैं। कहने का मतलब कि अगर इस अक्ष को हम लोग यहाँ से अगर एक लाइन खींच दें, ठीक ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, भ्रूणीय अक्ष कहते हैं। अगर यहाँ पे एक ऐसे लाइन खींच दें, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, भ्रूणीय अक्ष कहते हैं, ठीक ना। तथा दो बीज पत्र समाहित होते हैं। जैसे कि आप लोग ये देख सकते हैं, ये पहला बीज पत्र है और ये हमारा क्या है, दूसरा बीज पत्र है। बीज पत्र के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष की प्रोटीन बीज पत्रोपारिक होती है, जो प्रांकुर सिरे पर प्रायः समाप्त होती है, ठीक ना। ये हमारा क्या है, भ्रूणीय अक्ष है, ठीक ना। यहाँ से अगर एक लाइन खींच दें, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, भ्रूणीय अक्ष कहते हैं। तो इसके ऊपर का हिस्सा जो है इसको हम लोग क्या कहेंगे, बीज पत्रोपारिक कहेंगे। इंग्लिश में इसको हम लोग क्या कहते हैं, इपिकॉटिल कहते हैं, ठीक ना। जिसके अंदर हमारा क्या होता है, प्रांकुर होता है, ठीक ना। आगे चल के ये प्रारोह का निर्माण करता है, यानी कि जड़ तना पत्ती का निर्माण करता है ये। बीज पत्राधार में बीज पत्रों के स्तर के नीचे बेलनाकार प्रोटीन जो कि मूलांश सिरा या मूलज के शीर्षार्ध पर समाप्त होती है। अगर हम यहाँ पे एक भ्रूणीय अक्ष बनाएं, ठीक ना, जो इसके ऊपर का हिस्सा है, जैसा कि मैंने अभी बताया बीज पत्रोपारिक होता है, और जो इसके नीचे का हिस्सा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, बीज पत्राधार कहते हैं, ठीक ना। तो बीज पत्रों के स्तर के नीचे, तो ये कैसा स्तर है, ये नीचे है, ठीक ना, जिसके अंदर क्या होता है, मूलांश सिरा। जैसे कि आप लोग इसे हम लोग क्या कहते हैं, मूलांकुर कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मूलांश सिरा कहते हैं, या फिर मूलज के शीर्षार्ध पर क्या होती है, समाप्त होती है। मतलब कि ये शीर्षार्थ है, मतलब कि सबसे आगे का हिस्सा, और यहीं पे ये क्या होती है, समाप्त होती है। यह मूल शीर्ष एक ढक्कन द्वारा आवृत होती है जिसे मूल गोप कहते हैं। जो ये मूल शीर्ष होता है, मतलब कि जो ये आप देख रहे हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मूल शीर्ष कहते हैं। मूलांकुर शीर्ष कहें या फिर इसे हम लोग मूल शीर्ष कहें, ये बात क्या है, एक ही है। तो ये क्या कहते हैं, ये आगे चल के एक क्या कहते हैं, ढक्कन से आवृत होती है, मतलब कि ढकी होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, मूल गोप कहते हैं, ठीक ना। आगे चल के जो मूलांकुर होता है वो क्या बनाता है, जड़ का निर्माण करता है।
अब हम लोग पढ़ेंगे एक बीजपत्री भ्रूण के बारे में। एक बीजपत्री भ्रूण में केवल एक बीजपत्र होता है। जैसा कि नाम है एक बीजपत्री भ्रूण, तो इसमें बीजपत्रों की संख्या कितनी होगी, एक होगी। घास परिवार में बीजपत्र को स्कूटेलम कहते हैं, जो भ्रूणी अक्ष के एक तरफ पार्श्व की ओर स्थित होता है। तो अगर हम इसको भ्रूणी अक्ष मान लेते हैं, अगर यहाँ पे एक लाइन खींचते हैं, ठीक ना, तो ये एक ओर स्थित होता है, मतलब कि ऊपर की ओर स्थित है, और पार्श्व की ओर मतलब कि थोड़ा सा पीछे स्थित है। तो जो स्कुटेलम की स्थिति होती है वो कहाँ पे होती है, पार्श्व की ओर होती है। इसके निचले सिरे पर भ्रूणी अक्ष में एक गोलाकार और मूल आवरण एक बिना विभेदित परत से आवृत होता है, जिसे कोलियोराइजा या फिर मूलांकुर चोल कहते हैं। जैसा कि मैंने बताया, इसको हम लोग क्या कहते हैं, भ्रूणी अक्ष कहते हैं। तो इसके निचले सिरे पर हम लोग देखेंगे यहाँ पे मूलांकुर और जो मूल गोप है एक बिना विभेदित परत से ढकी हुई है, जिसे कि हम लोग क्या कहते हैं, मूलांकुर चोल कहते हैं। स्कुटेलम के जुड़वा के स्तर से ऊपर भ्रूणी अक्ष के भाग को बीज पत्रोपारिक कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमारा स्कुटेलम जुड़ा हुआ है, जो इसके ऊपर का जो भाग है इसको हम लोग क्या कहते हैं, बीज पत्रोपारिक कहते हैं। बीज पत्रोपारिक में प्रारोह शीर्ष तथा कुछ आदि कलिका पर्ण होते हैं जो एक खोखला पर्णीय संरचना को घेरते हैं, जिसे प्रारंकुर चोल कहते हैं। कहने का मतलब जो ये हमारा प्रारोह शीर्ष होता है ये कहाँ पे होता है, बीज पत्रोपारिक में होता है, और ये जिस संरचना से घिरा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रारंकुर चोल कहते हैं। तो इस प्रकार से हम लोगों का ये जो एक बीजपत्री भ्रूण है और जो द्विबीजपत्री भ्रूण है वो समाप्त हुआ।
अब हम पढ़ेंगे बीज के बारे में। आवृत बीजों में लैंगिक जनन का अंतिम परिणाम बीज होता है। तो लैंगिक जनन का अंतिम परिणाम क्या होता है, हमारा बीज होता है। अब हम पढ़ेंगे बीज का निर्माण। निषेचन के पश्चात बीजांड के अन्य भागों में परिवर्तन होता है। इसके फलस्वरूप बीजांड परिवर्तित होकर बीज बन जाता है। तो बीजांड में क्या होता है, निषेचन के पश्चात बहुत ढेर सारे परिवर्तन होते हैं, जिसके फलस्वरूप ये आगे चल के किसका निर्माण करता है, बीज का निर्माण करता है। बाहरी अध्यावरण बीज चोल व भीतरी अध्यावरण टेगमेन बनाता है। तो बाहरी अध्यावरण क्या करता है, बीज के बाहरी चोल को बनाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, बीज चोल कहते हैं। और भीतरी अध्यावरण टेगमेन बनाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, बीज के अंदर वाला भाग कहते हैं। तो ये किसके द्वारा निर्माण होता है, हमारा भीतरी अध्यावरण के द्वारा निर्माण होता है। बीज निर्माण के दौरान प्राप्त बीजांड काय समाप्त हो जाता है। तो जब बीज का निर्माण होता है तो जो उसका बीजांड काय होता है कुछ बीजों में क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। लेकिन यहाँ कुछ बीजों में एक पतली परत के रूप में बच जाता है, जिसे परिभ्रूणपोष कहते हैं। अगर बीजांड काय कुछ बीजों में अगर बच जाए, ठीक ना, तो उस बची हुई पतली परत को हम लोग क्या कहते हैं, परिभ्रूणपोष कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे बीज के लाभ। बीजों में भ्रूणपोष में पर्याप्त पोषण सामग्री होती है। दूसरा है बीज में एक कठोर बीजावरण होता है जो भ्रूण को सुरक्षा प्रदान करती है। तीसरा है बीज अनुवांशिक संयोजन या जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन और विविधता प्रदान करते हैं। तो ये बीज के क्या है, लाभ है निम्न। अब हम लोग पढ़ेंगे भ्रूणपोष की उपस्थिति के आधार पर बीज के प्रकार। पहला प्रकार है हमारा अभ्रूणपोषी बीज। अनेक पौधों में बीज का निर्माण होते हुए भ्रूण अपने विकास के लिए संपूर्ण भ्रूणपोष का उपयोग कर लेता है। तो जब बीज का निर्माण होता है तो कुछ बीज क्या होते हैं, अपने संपूर्ण भ्रूणपोष का उपयोग कर लेते हैं, ठीक ना। तो इन प्रकार के बीजों को हम लोग क्या कहते हैं, अभ्रूणपोषी बीज कहते हैं। अतः बीज में परिपक्व अवस्था में भ्रूणपोष उपस्थित नहीं होता है। तो अगर बीज जब परिपक्व हो जाता है या बड़ा हो जाता है तो उसमें भ्रूणपोष नहीं होता है, क्योंकि उसने संपूर्ण भ्रूणपोष का निर्माण कर लिया है।
उदाहरण के तौर पर क्या है, चना, मूंगफली, मटर इत्यादि। आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं, ये चित्र चने का है, ये मटर का है और ये मूंगफली का है। अब हम लोग पढ़ेंगे भ्रूणपोष के दूसरे प्रकार को, जिसे कहते हैं भ्रूणपोषी बीज। कुछ बीजों में भ्रूण परिवर्तन के समय संपूर्ण भ्रूणपोष का उपयोग नहीं कर पाता। तो जो कुछ बीज होते हैं जब उनका भ्रूणी परिवर्तन होता है, मतलब कि जब ये बीज बन रहे होते हैं, ठीक ना, तब ये संपूर्ण रूप से अपने भ्रूणपोष का उपयोग नहीं कर पाते। फलस्वरूप परिपक्व बीज में भ्रूणपोष उपस्थित होता है। तो इसका परिणाम ये होता है कि जो परिपक्व बीज होता है उसमें भ्रूणपोष क्या होता है, उपस्थित होता है। उदाहरण के तौर पे क्या हमारा गेहूं, मक्का, चावल इत्यादि। तो इसका उदाहरण क्या है हमारा, गेहूं है, मक्का है, चावल है इत्यादि। अब हम पढ़ेंगे बीजों की अंकुरण क्षमता। कुछ प्रजातियों में बीज अपनी जीवन क्षमता कुछ महीनों में ही खो देते हैं, कुछ बीज तो सैकड़ों वर्ष तक जीवित रह सकते हैं। तो जो कुछ प्रजातियां होती हैं उनके बीज कुछ महीनों तक जीवित रह सकते हैं या फिर कुछ क्या कहते हैं सैकड़ों वर्ष तक जीवित रह सकते हैं। यहाँ पर विश्व के प्राचीन जीवनक्षम बीजों के अनेक रिकॉर्ड उपलब्ध हैं। एक प्राचीन बीज लुपाइन लुपिनस आर्टिकस है, जिसे आर्कटिक टुंड्रा से खनित किया गया था। एक अनुमानित रिकॉर्ड दस हजार वर्ष की प्रसुप्ति के बाद बीज अंकुरित एवं पुष्पित हुआ था। तो एक रिकॉर्ड है, तो जो ये जो बीज था ये दस हजार वर्ष के बाद भी क्या कहते हैं अंकुरित हुआ था। हाल में ही एक रिकॉर्ड दो हज़ार वर्ष पुराने खजूर के जीवनक्षम बीज फोविनेक्स डेक्लिफेरा का है, जिसे मृत सागर के पास किंग हेरोल्ड के महल की पुरातात्विक खुदाई के दौरान खोज पाया गया था। तो जो क्या कहते हैं ये हमारा जो खजूर का बीज है, ठीक ना, जिसका नाम क्या है हमारा फोविनेक्स डेक्लिफेरा, ये दो हज़ार वर्ष तक ये जो बीज था ये जीवित रहा है, मतलब कि इसके बाद भी क्या कहते हैं इसमें अंकुरण और या फिर पुष्पन हुआ था। अब हम पढ़ेंगे फल के निर्माण के बारे में। निषेचन के पश्चात अंडाशय का फल में और अंडाशय भित्ति का फल भित्ति में परिवर्तन होना। तो जो फल का निर्माण कहाँ से होता है हमारा अंडाशय से होता है। जो अंडाशय की भित्ति होती है वो आगे चल के फल की भित्ति बनाती है। जब फल भित्ति मोटी होती है तब यह दो या तीन भागों से मिलकर बनी होती है। पहला भाग हमारा क्या है, बाह्य फल भित्ति या फल का छिलका बनाता है। दूसरा भाग हमारा क्या है, मध्य फल भित्ति या फल का मध्य भाग होता है, जैसे कि आम, आड़ू, खजूर आदि में ये कैसा होता है, गूदेदार होता है, मतलब कि जो हम लोग खाते हैं। और तीसरा है हमारा अंतःफल भित्ति या फल भित्ति का भीतरी भाग है। आभासी फल या प्राय पतला झिल्लीदार होता है या कठोर और अस्थिल, जैसे कि आम, ताड़ आदि में। तो जो अंतःफल भित्ति होती है, जैसे कि आम की कुसली कैसी होती है, वो पतली होती है, झिल्लीदार होती है। कभी कभी क्या कहते हैं जब आम पूरी तरीके से बड़ा हो जाता है तो उसमें कठोर रहती है। तो ये हम लोगों ने तीन प्रकार की फल भित्ति के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ेंगे यथार्थ फल और आभासी फल। जब फूल का केवल अंडाशय ही फल के रूप में विकसित होता है तो उसे यथार्थ फल या फिर सत्य फल कहते हैं। तो अगर क्या कहते हैं किसी फल का निर्माण सिर्फ अंडाशय से हुआ हो, ठीक ना, तभी उसे हम लोग यथार्थ फल या फिर सत्य फल कहेंगे। इसी को हम लोग इंग्लिश में ट्रू फ्रूट कहते हैं।
परंतु कुछ पौधे जैसे सेब, काजू, अखरोट, स्ट्रॉबेरी आदि में फल की रचना पुष्पासन या बाह्य दलपुंज की महत्वपूर्ण भागीदारी होती है, तो इसे हम लोग कूट फल या मिथ्या फल या फिर आभासी फल कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर अंडाशय के बाद, मतलब कि अंडाशय के अलावा अगर किसी भी चीज़ से अगर फल की संरचना होती है पुष्प में, जैसे कि उसमें है पुष्पासन या फिर बाह्य दलपुंज, ठीक ना, अगर इनके द्वारा क्या कहते हैं किसी फल का निर्माण होता है तो उस फल को हम लोग कूट फल, मिथ्या फल या फिर आभासी फल कहेंगे। अब हम लोग पढ़ेंगे अनिषेक फलन। आइए देखते हैं कि अनिषेक फलन क्या होता है। निषेचन के बिना फल की उत्पत्ति क्रिया को अनिषेक फलन कहते हैं। अगर निषेचन के बिना ही फल का निर्माण हो जाए तो उस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे, अनिषेक फलन कहेंगे। इनमें परागण तो होता है परंतु निषेचन की क्रिया नहीं होती। मतलब इसमें परागण तो होता है, मतलब कि जो परागकण होता है वो वर्तिकाग्र तक पहुंचता है, लेकिन इसमें निषेचन की क्रिया नहीं होती, मतलब कि जो परागकण का नर युग्मक है वो मादा युग्मक तक नहीं पहुंच पाता।
ऐसी स्थिति में वर्तिकाग्र पर अंकुरित हो रहे परागकण ही अंडाशय को फल बनाने हेतु उद्दीपन प्रदान करते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जो हमारे परागकण होते हैं जो वर्तिकाग्र पर अभी अंकुरित हो रहे हैं, वो अंडाशय को आदेश देते हैं कि चलो भैया कि तुम फल बनाना अब शुरू कर दो। मतलब कि उद्दीपन प्रदान करना मतलब होता है कि इसको सक्रिय कर देना, मतलब कि जब कोई क्रिया क्या कहते हैं निष्क्रिय हो तो उसको क्या कर देना, सक्रिय कर देना, ताकि जो अंडाशय वो हमारा वो फल बनाना शुरू कर दे। उदाहरण के तौर पे है केला, अनानास, संतरा, अंगूर इत्यादि। आप इस चित्र में ये देख सकते हैं कि जो ये सारे क्या कहते हैं फल हैं वो अनिषेक फलन विधि से होते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे अपना अगला टॉपिक जो कि है असंग जनन। यह प्रक्रिया या घटना जिसमें सामान्य लैंगिक जनन का स्थान पूर्ण रूप से अलैंगिक जनन ले लेता है असंग जनन कहलाता है। तो यह ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लैंगिक जनन का स्थान कौन ले लेता है, अलैंगिक जनन ले लेता है। तो इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहेंगे, असंग जनन कहेंगे। असंग जननी बीजों के विकास के कई तरीके हैं। कुछ स्पीसीज में द्विगुणित अंड कोशिका का निर्माण बिना अर्धसूत्री विभाजन के हो जाता है। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, तो जो बीजों का विकास होता है इसमें जो द्विगुणित अंड कोशिका हमारी रहती है उसका निर्माण बिना अर्धसूत्री विभाजन के होता है, मतलब कि इसमें कोई भी प्रकार का युग्मक नहीं बनता है। जब यह अंड कोशिका भ्रूण में परिवर्तित होती है तब भ्रूण द्विगुणित रहता है तथा इससे प्राप्त पौधे भी द्विगुणित होते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जो हमारी अंड कोशिका होती है जब भ्रूण में इसका परिवर्तन हो रहा होता है तब भी भ्रूण कैसा रहता है हमारा, द्विगुणित रहता है, और जो पौधा इससे प्राप्त होता है वो भी कैसा होता है, द्विगुणित होता है। इस प्रकार के बीजों के बनने में निषेचन की आवश्यकता नहीं पड़ती। कहने का मतलब यहाँ पे ये है, जो इस प्रकार के बीज होते हैं उसमें नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने की ज़रूरत नहीं होती है। कुछ पौधे जैसे नींबू, आम आदि में भ्रूणपोष के आसपास ही कुछ बीजांडकाय कोशिकाएं विभाजित होकर पूर्ण रूप से विकसित हो जाती हैं। तो कुछ पौधे जैसे होते हैं जैसे नींबू या आम आदि में जो उनका भ्रूणपोष होता है, जो उसकी आसपास की बीजांडकाय कोशिकाएं होती हैं वो क्या होती हैं, विभाजित होकर पूर्ण रूप से विकसित हो जाती हैं। कहने का मतलब कि यही आगे चल के क्या कहते हैं, भ्रूण का निर्माण कर देती हैं।
इस प्रकार की स्पीसीज में एक बीजांड में कई भ्रूण होते हैं का मतलब ये होता है कि एक बीजांड में कई क्या कहते हैं बीज विकसित हो जाते हैं। जैसे कि आप लोग नींबू के क्या कहते हैं फल में देखे होंगे, उसमें ढेर सारे बीज आपको दिखेंगे। अब हम पढ़ेंगे बहुभ्रूणता के बारे में। बहुभ्रूणता की खोज ल्यूवेनहॉक ने सत्रह सौ उन्नीस में की थी। एक बीज के अंदर एक से अधिक भ्रूण हो तो इस अवस्था को बहुभ्रूणता कहते हैं। कहने का मतलब कि जैसे कि कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिसमें एक से अधिक बीज पाए जाते हैं, तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, बहुभ्रूणता कहेंगे। यह अवस्था अनावृत बीजों में ज़्यादा तथा आवृत बीजों में कम पाई जाती है। तो यह जो अवस्था होती है अनावृत बीजी पौधे मतलब कि जिसके बीज क्या कहते हैं ढके नहीं होते हैं, उनमें ज़्यादा पाई जाती है। और तथा जो आवृत बीजी पौधे होते हैं उनमें क्या कहते हैं कम पाई जाती है, क्योंकि उनके बीज क्या होते हैं ढके होते हैं। आवृत बीजी पौधों में आम नींबू के बीजों में सामान्यतः बहुभ्रूणता पाई जाती है। तो जो आवृत बीजी पौधे होते हैं मतलब कि जिनके बीज ढके होते हैं, जैसे कि आम और नींबू हो गया, तो इनके अंदर सामान्यतः बहुभ्रूणता पाई जाती है। कहने का मतलब कि एक से अधिक बीज पाए जा सकते हैं इनके अंदर।
अब हम पढ़ेंगे बहुभ्रूणता के कारण। इसका पहला कारण है जब बीजांड में एक से अधिक भ्रूण कोश हो। दूसरा है जब भ्रूण कोश में एक से अधिक अंड कोशिका हो। तीसरा, जब निषेचन के पश्चात अंड कई छोटे छोटे भागों में विभाजित हो जाए तथा प्रत्येक भाग में एक भ्रूण का निर्माण हो। चौथा, जब भ्रूण का निर्माण भ्रूण कोश की बाहरी कोशिकाओं से हो। तो ये हमारा क्या है, निम्न बहुभ्रूणता के कारण है जिनको हम लोग पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे बहुभ्रूणता का महत्व। पहला है इसके द्वारा एक ही तरह के पौधे का निर्माण किया जा सकता है। दूसरा है पुत्री पौधों में मातृ पौधे के गुण विद्यमान रहता है। कहने का मतलब होता है जो संतति पौधे होते हैं उनमें जनक के क्या कहते हैं गुण उपस्थित होते हैं।
इसी के साथ हमारा ये दूसरा चैप्टर समाप्त होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जल्द ही आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। तब तक के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।